Hello everyone, my name is Megha Balani and welcome to all of you. और आज हम करने वाले हैं गद्य पाठ का पहला पाठ जो कि है हमारा मित्रता, जिसके लेखक कौन है? आचार्य रामचंद्र शुक्ल। क्या बताया गया है इसमें? मित्रता के बारे में बताया गया है। तो मित्रता क्या होता है, यानी कि फ्रेंडशिप। ये रिश्ता एक ऐसा रिश्ता होता है जो हम खुद से बनाते हैं ना। पापा, मम्मी, दादू, दादी, चाचा, चाची, ये सब हमको बने बनाए रेडीमेड रिश्ते मिल जाते हैं। लेकिन फ्रेंडशिप ऐसी होती है जो हम खुद अपनी चॉइस से लेते हैं। हम खुद सोचते हैं कि मुझे कैसा फ्रेंड चाहिए, मुझे मेरे फ्रेंड्स में क्या-क्या क्वालिटी चाहिए, मेरा ये फ्रेंड होगा, तो ये सारी चीज़ें हम खुद से करते हैं। तो यहाँ पर इस जो चैप्टर है इसमें ये बताया गया है कि हमको कैसी फ्रेंडशिप रखनी चाहिए, कैसी नहीं रखनी चाहिए। जब हम फ्रेंडशिप करते हैं तो हमारे अंदर कौन-कौन से भाव होते हैं, उन चीज़ों से हमें क्या-क्या नुकसान होते हैं, हमें क्या-क्या करना चाहिए, इन सब के बारे में मित्रता चैप्टर में बताया गया है। तो शुरू करते हैं, लेकिन सबसे पहले आपके साथ जो चीज़ें डिस्कस करेंगे वो है कि ये जो लेखक हैं, ये इनका जीवन परिचय क्या है, ये किस तरह की भाषा शैली यूज़ करते थे, इनकी रचनाएं कौन-कौन सी थी, क्योंकि इससे रिलेटेड क्वेश्चन आता है। तो जब भी हम कोई भी चैप्टर करेंगे, चाहे गद्य का पाठ करें चाहे पद्य का पाठ करें, हम लेखक का या कवि का परिचय समझेंगे, उनकी रचनाएं समझेंगे, क्योंकि वो लिखने को आती हैं। तो शुरू करते हैं। सबसे पहले समझते हैं हमारे आचार्य रामचंद्र शुक्ल जी का छोटा सा संक्षिप्त परिचय, और इसके बाद इसे हम डिटेल में देखेंगे। तो संक्षिप्त परिचय में क्या दे रखा है, लेखक का जो जन्म हुआ था वो हुआ था 4 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी में, यानी कि 4 अक्टूबर 1884 में इनका जन्म हुआ था। जन्म स्थान जो है वो कहा जाता है कहाँ है, अगोना बस्ती, यानी उत्तर प्रदेश में। अब आपको उस टाइम पर हो सकता है परिचय में याद नहीं रहे, लेकिन उत्तर प्रदेश आपको ध्यान रखना है कि भाई उत्तर प्रदेश में इनका जन्म हुआ था। पिता का नाम था चंद्रबली शुक्ल। मृत्यु जो हुई थी इनकी कब हुई थी, 2 फरवरी 1941 में। ठीक है, जन्म हुआ था 4 अक्टूबर को अठारह सौ चौरासी में, मृत्यु हुई थी 2 फरवरी 1941 में। भाषा जो है ये कौन सी यूज करते थे, खड़ी बोली। इन्होंने ही खड़ी बोली का सबसे ज्यादा प्रचलन किया था, तो भाषा इनकी थी। शुक्ल युग के ये प्रवर्तक थे, क्योंकि शुक्ल युग इनके नाम से ही बना था, तो शुक्ल युग के ये क्या थे, प्रवर्तक थे। अब इनके संक्षिप्त के साथ साथ इनके परिचय के बारे में देखते हैं, जो कि इनका जीवन परिचय है। तो शुक्ल जी का जीवन परिचय है, हिंदी के इस प्रतिभा संपन्न साहित्यकार का जन्म जो है 4 अक्टूबर अठारह सौ चौरासी ईस्वी में बस्ती जिले के अगोना नामक ग्राम में हुआ था। इनके पिता का नाम पंडित चंद्रबली शुक्ल था, जो सुपरवाइजर कानूनगो थे। कानूनगो क्या होता है, जो हमारे पटवारी लोग जो होते हैं उनके खातों की जो है उनकी सारी चीजों की जांच पड़ताल जो करता है उसको कानूनगो कहते हैं। तो उनके पिता ये थे। बालक रामचंद्र शुक्ल ने एंट्रेंस यानी कि हाई स्कूल की परीक्षा जो है मिर्जापुर जिले के मिशन स्कूल से उत्तीर्ण की थी। गणित में कमजोर होने के कारण इनकी शिक्षा जो है आगे नहीं बढ़ सकी और इसी बीच उन्होंने स्वाध्याय, स्वाध्याय यानी खुद से सेल्फ स्टडी से क्या क्या किया, इन्होंने हिंदी, अंग्रेजी, संस्कृत, बंगला आदि भाषाओं का अच्छा ज्ञान प्राप्त किया और पत्र पत्रिकाओं में लिखना इन्होंने शुरू कर दिया था। तो इतना ज़्यादा पढ़ने में अच्छे नहीं थे, मैथ्स इनकी बहुत कमज़ोर थी, तो मैथ्स नहीं अच्छी थी, तो इनको फिर इन्होंने सोचा कि मैं खुद से ही घर में ही अपने आप करूँगा। तो इन्होंने भाषाओं यानी कि लैंग्वेज पे काम किया और उस वजह से उन्होंने क्या किया, पत्र पत्रिका में लिखना शुरू कर दिया। बाबू श्याम सुंदर दास के अवकाश प्राप्त करने के बाद शुक्ल जी जो हैं हिंदी विभाग के अध्यक्ष पद पर आ गए थे और इसी पद पर कार्य करते हुए उनको 2 फरवरी 1941 में ये गुजर गए, ठीक है, इनकी डेथ हो गई। हिंदी निबंध को नया आयाम देकर उसे ठोस धरातल पर प्रतिष्ठित करने वाले जो शुक्ल जी, शुक्ल जी जो हैं वो हिंदी साहित्य के क्या हैं, एक आलोचक हैं, एक निबंधकार हैं, एक इतिहासकार हैं, महान शैलीकार हैं और युग प्रवर्तक के आचार्य थे। इन्होंने सैद्धांतिक और व्यवहारिक दोनों प्रकार की आलोचनाएं की। सैद्धांतिक यानी कि जिसमें सिद्धांत से रिलेटेड थी और दूसरी व्यवहारिक यानी अपने आसपास के जो भी हम व्यवहार करते हैं उससे रिलेटेड जो आलोचनाएं होती हैं उनको इन्होंने लिखा था। तो ये एक आलोचक भी थे। अब ये तो था इनका जीवन परिचय। अब इनकी रचनाएं देख लेते हैं कि इन्होंने साहित्यिक योगदान क्या-क्या दिया था। तो आपसे पूछा जा सकता है कि इनकी रचनाएं लिखो तो भी आप ये लिख सकते हो। आपसे इसका साहित्यिक योगदान पूछा जाए तो आप ये लिख सकते हो। साहित्यिक मतलब इन्होंने साहित्य में क्या-क्या चीजें की, तो ये एक हिंदी साहित्य का जो इतिहास जो इन्होंने लिखा था उसको लिखने वाले भी कौन थे, शुक्ल जी थे। तो ये क्वेश्चन आ सकता है, हिंदी का इतिहास, हिंदी साहित्य का इतिहास किन्होंने लिखा था, तो वो शुक्ल जी थे। और काल का विभाजन भी इन्होंने ही किया था, मतलब इन्होंने ही सारे काल विभाजित किए थे कि भाई ये द्विवेदी युग होगा, ये शुक्ल युग है, इस तरह से इन्होंने ही ये सारी चीजें विभाजित की थी। साहित्यिक योगदान, शुक्ल जी एक उच्च कोटि के निबंधकार ही नहीं, मतलब वो निबंधकार तो थे ही, क्योंकि जो हम मित्रता पढ़ रहे हैं वो भी एक निबंध ही है, अपितु युग प्रवर्तक आलोचक भी थे, यानी वो आलोचक भी बहुत अच्छे थे। और उसी में इन्होंने कुछ कृतियां लिखी थी जिनको हम रचनाएं भी कहते हैं, कृति भी कहते हैं, तो कंफ्यूज मत होना। निबंध संग्रह में उन्होंने चिंतामणि भाग एक और दो लिखा था और विचार विधि, इतिहास यानी कि हिंदी साहित्य का इतिहास भी इन्होंने ही लिखा है। आलोचना में इन्होंने सूरदास, रस मीमांसा और त्रिवेणी, ये इन्होंने आलोचनाएं लिखी थी। संपादन कुछ कुछ किए थे उन्होंने, कौन कौन से थे, जायसी ग्रंथावली, तुलसी ग्रंथावली और भ्रमर गीत सार, हिंदी शब्द सागर, काशी नागरी प्रचारिणी पत्रिका, आनंद कादम्बिनी, ये कुछ इन्होंने रचनाएं की थी। अन्य इन्होंने कहानी थी जो 11 वर्ष का समय ये किया था और काव्यकृति अभि, अभिमन्यु जो है उन्होंने अभिमन्यु वध, ये इन्होंने काव्यकृति की थी। तो इस तरह से इनकी कुछ रचनाएं हैं जो आपको थोड़ी बहुत याद रखनी है क्योंकि ये पूछी जाती हैं।
नेक्स्ट आता है इनकी भाषा शैली। इन्होंने किस तरह की लैंग्वेज यूज की थी, किस किस तरह के ये शब्द यूज करते थे, तो भाषा शैली भी आपको समझनी है। शुक्ल जी जो थे वो संस्कृत निष्ठ, शुद्ध और परिमार्जित खड़ी बोली है। शुक्ल जी की जो भाषा थी वो बिल्कुल संस्कृत निष्ठ थी, यानी संस्कृत थी उनके अंदर, और परिमार्जित यानी कि शुद्ध थी। किसकी? बिल्कुल खड़ी बोली जो थी उनकी शुद्ध थी। खड़ी बोली क्या होती है भाई? जो हम हिंदी में बोलते हैं ना, जो भी बातें जिसमें हम मैं करके बात करते हैं, हम करके बात नहीं करते ना, तो वैसे जैसे शुद्ध हिंदी जो हम बोलते हैं उसको हम खड़ी बोली कहते हैं। बच्चे पूछते हैं मैम खड़ी बोली क्या होता है? खड़ी बोली जो आप नॉर्मल लैंग्वेज में जो बात करते हो हिंदी में, हिंदी में नॉर्मल, उसको हम खड़ी बोली कहते हैं, ठीक है। परिष्कृत साहित्यिक भाषा में संस्कृत के शब्दों का प्रयोग होने पर भी उसमें बोधगम्यता सर्वत्र विद्यमान थी। यानी संस्कृत के शब्द यूज करते थे, लेकिन संस्कृत के शब्द यूज करके भी वो ऐसी ऐसी भाषा लगती थी कि जिसको हम इजीली बोधगम्य यानी कि इजीली समझ पाते थे। कई बार ऐसा होता है ना कि संस्कृत के शब्द यूज हो रहे होते लेकिन हमको उसका अर्थ नहीं आता है, लेकिन शुक्ल जी ऐसे शब्द यूज करते थे जिसको आप खुद से ही पढ़ के समझ सकते थे कि हाँ भाई इसका अर्थ ये होता है, यानी ऐसी लैंग्वेज यूज करते थे। शुक्ल शुक्ल जी ने मुहावरे और लोकोक्तियों का प्रयोग करके भाषा को क्या बनाया था? प्रभावपूर्ण और व्यवहारिक बनाने का भरसक प्रयास किया। शुक्ल जी शुक्ल जी की भाषा शैली जो थी वो गठी हुई थी, यानी बिल्कुल समाई हुई थी, एक साथ बंधी हुई थी। ऐसा नहीं लगता था कि उनकी भाषा में कुछ अलग फील आता है, बिल्कुल एक साथ एक फ्लो में दिखती थी उनकी भाषा। उसमें व्यर्थ का एक भी शब्द नहीं आने पाता था, मतलब एक भी ऐसा शब्द नहीं होता था जिसको आपको लगता होगा कि यार इस लाइन में इसका मतलब नहीं है, यानी वो बहुत ही गठित करके अपनी चीजों को लिखते थे। कम से कम शब्दों में अधिक विचार व्यक्त कर देना इनकी विशेषता थी। ये कम से कम शब्दों में क्या करते थे, अधिक विचार करके, मतलब जो शब्द लिखते थे उन शब्दों से ही उसके विचार की प्राप्ति हो जाती थी कि भाई ये जो लिखा गया है इन्होंने किस एंगल में लिखा है और किस तरह से लिखा है, ठीक है। तो इस तरह से इनकी कुछ भाषा शैली थी। अब शुरू करते हैं हमारा चैप्टर। तो चैप्टर क्या है? चैप्टर है भाई मित्रता के बारे में कि मित्रता कैसी होनी चाहिए, मित्र हमें कैसे बनाने चाहिए, किस तरह के मित्र होने चाहिए, और अगर हमारे गलती से गलत मित्र बन जाते हैं तो हमारे साथ क्या हो सकता है, उसके बारे में सारी बातें हैं। तो शुरू करते हैं हमारा चैप्टर मित्रता, ठीक है। यहीं से चैप्टर शुरू हो रहा है, पढ़ना शुरू करते हैं। आज हम चैप्टर कंप्लीट करेंगे, नेक्स्ट क्लास में हम इसके क्वेश्चन आंसर देखेंगे और किस किस तरह के क्वेश्चंस होते हैं वो सारी चीजें देखेंगे, ठीक है। तो मित्रता, जब कोई युवा पुरुष अपने घर से बाहर निकलकर भारी संसार में अपनी स्थिति जमाता है तब पहली कठिनता उसे मित्र चुनने में पड़ती है। यदि उसकी स्थिति बिल्कुल एकांत और निराली नहीं रहती तो उसके जान पहचान के लोग धड़ाधड़ बढ़ते जाते हैं और थोड़े ही दिनों में कुछ लोगों से उसका हेल मेल हो जाता है। यदि हेल मेल बढ़ते बढ़ते मित्रता के रूप में परिणत हो जाती है और मित्रों के चुनाव की उपयुक्तता पर उसके जीवन की सफलता निर्भर हो जाती है। क्या समझते हैं इससे हम? भाई देखो, जब हम हमारे घर में होते हैं, सबसे पहले हम छोटे से बेबी होते हैं, फिर थोड़े बड़े होते हैं, मम्मी पापा के आसपास रहते हैं, घर वालों के आसपास रहते हैं।
पहली चीज हम कब कहाँ किससे सीखते हैं? पहला, जब हम बाहर निकलते हैं सबसे पहले हमको फ्रेंड्स बनाने होते हैं। वो कहाँ बनते हैं हमारे? जब हम स्कूल जाते हैं, है ना। जब हम स्कूल जाते हैं तो स्कूल जाते ही हमको बहुत सारे बच्चे मिलते हैं और वहाँ पर हमें क्या प्रॉब्लम आती है, वहाँ हमें फ्रेंड्स बनाने में प्रॉब्लम होती है, क्योंकि जिसके फ्रेंड्स नहीं बनते हैं उसका स्कूल में मन नहीं लगेगा, ये हंड्रेड परसेंट है, है ना। तो फिर जब वो बच्चा बाहर जाता है और बाहर जाके जब उसको, अगर उसका नेचर कैसा है भाई, अगर उसका नेचर हेल मेल वाला है, मतलब थोड़ा चुलबुला सा है, सबसे बात बात कर लेता है, तो उसके बहुत सारे फ्रेंड बन जाते हैं। और जो बहुत चूजी है, फ्रेंड बना नहीं पाता है, थोड़ा सा कंजर्वेटिव रहता है, किसी से इतना ज़्यादा बात नहीं करता है, तो उसको फ्रेंड्स बनाने में दिक्कत आती है। तो फ्रेंड्स बनाने के, फ्रेंड्स बनाना बहुत ज़रूरी भी है। अगर आपका मेल जोल अच्छा है तो आपके बहुत सारे फ्रेंड्स बन जाएंगे, और अगर मेल जोल अच्छा नहीं है तो आपको फ्रेंड्स बनाने में दिक्कत होती है, ठीक है। और ये जब हम एक मित्रता कैसे बनेगी, जब आप एक बार एक से मिलते हो, फिर वापस उस दूसरे दिन दूसरे बात करते हो, फिर तीसरे दिन बात करते हो, जब हम ऐसे बात करते जाते करते जाते करते जाते तब हमारी दोस्ती बन जाती है, मतलब उसको फिर हम दोस्ती कहते हैं। पहली मुलाकात को हम दोस्ती नहीं कहते, जब हम उससे बार बार मिलते हैं, हमको उनसे मिलना अच्छा लगता है, तो फिर वो दोस्ती में परिणत हो जाती है, यानी दोस्ती में कन्वर्ट हो जाती है। मित्रों के चुनाव की उपयुक्तता पर उसके जीवन की सफलता निर्भर होती है, और मित्र का चुनाव जैसा करोगे वैसा ही आपका जीवन उस पर निर्भर करता है। क्यों? क्योंकि कहते हैं ना भाई, जैसी दोस्ती वैसा ही हम हमारा नेचर दिखा देते हैं। तो दोस्ती बहुत ज़रूरी भी है और दोस्ती करते समय हमें काफ़ी चीज़ों का ध्यान भी रखना चाहिए। लेकिन कहते हैं ना, दोस्ती तो सोच समझ के नहीं करते हैं, बस हो जाती है। क्योंकि संगति का गुप्त प्रभाव हमारे आचरण पर भारी पड़ता है। हम लोग ऐसे समय में समाज में प्रवेश करके अपना कार्य आरंभ करते हैं जबकि हमारा चित्त कोमल और हर तरह का संस्कार ग्रहण करने के योग्य रहता है। अब हम छोटे बच्चे होते हैं तो एक छोटे बच्चे को कुछ नहीं पता होता है सही क्या है, गलत क्या है, कौन सा बुरा है, कौन सा अच्छा है। उसका पूरा माइंड, उसका पूरा नेचर बिल्कुल साफ होता है। वो जो चीज़ उसको दिखती है उसको एक्वायर कर लेता है, उसको अर्जित कर लेता है। तो उसके लिए सब चीज़ें क्या होती हैं, सब कुछ क्लीन होता है, क्लियर होता है कि हाँ ये ये है। उसको ये नहीं पता होता है कौन सा अच्छा है कौन सा बुरा है। तो उस टाइम पे हमारे सामने कैसी चीज़ें आनी चाहिए, तो उसके लिए हमको मित्रता पे फोकस करना चाहिए कि कैसी मित्रता हो। तो ये क्या है, अगर संगति बुरी है तो आपके पास उसका असर आने लग जाता है। हमारे भाव अपरिमार्जित और हमारी प्रवृत्ति अपरिपक्व होती है। हमारी भाव कैसे होते हैं? अपरिमार्जित, मतलब बिल्कुल शुद्ध होते हैं, है ना, उसमें कुछ भी मिलावट नहीं होती है। और अपरिपक्व होते हैं यानी कि पूरी तरह से पके हुए नहीं होते हैं, यानी हमें, हम हमारे भावों को अच्छे से बता नहीं पाते हैं कि कौन सी चीज़ हमको सही लगती है, मतलब परिपक्व नहीं होते हैं, ठीक है। हम लोग कच्ची मिट्टी की मूर्ति के समान होते हैं, बिल्कुल छोटे बच्चे के लिए कच्ची मूर्ति ही कहा जाता है, जिसे जो जिस रूप का चाहे उस रूप में कर चाहे, राक्षस बनावे या देवता बनाए। अब आप एक बच्चे में कैसे संस्कार डाल रहे हो, उसकी दोस्ती कैसी है, उसके स्वभाव कैसे हैं, उसी के अनुसार वो आगे जाके एक व्यक्ति बनता है। तो आप जैसा उसके साथ, मतलब उसके साथ अच्छा व्यवहार करोगे तो वो अच्छा बनेगा, उसको अच्छे फ्रेंड्स मिलेंगे तो वो अच्छा बनेगा, और उसके साथ बुरे फ्रेंड्स मिल जाएंगे तो वो कैसा बन सकता है, राक्षस भी बन सकता है। ठीक है, ऐसे लोगों का साथ करना हमारे लिए बुरा है जो हमसे अधिक दृढ़ संकल्प के हैं, क्योंकि हमें उनकी हर एक बात बिना विरोध के मान लेनी पड़ती है। अब यहाँ पे बता रहे हैं कि कैसे कैसे फ्रेंड्स होते हैं और क्या क्या होता है। तो देखो, पहली चीज उन्होंने कही है कि अगर हमसे अधिक दृढ़ संकल्प वाले, यानी हमारा दोस्त बिल्कुल अपने इरादों का पक्का हो, तो वो भी हमारे लिए गलत है। क्यों? क्योंकि फिर वो अपनी अपनी चलाएगा, हमारी तो चलने ही नहीं देगा। वो अपने विचारों पे ज़्यादा फोकस रखेगा, अपने विचारों को बोलेगा नहीं ये मेरी बात जो है ये ज़्यादा सही है, मैं जो सोचता हूँ वो सही है, मैं जो कहता हूँ वो सही है। तो उससे क्या हो जाएगा, हम कहीं ना कहीं पीछे छूट जाएंगे, हमारे विचार कहीं ना कहीं पीछे छूट जाएंगे। तो दृढ़ संकल्प वाला जो दोस्त हो वैसा भी नहीं होना चाहिए। उससे क्या होता है, हम पीछे हो जाते हैं, हमारे विचार, हम क्या सोचते हैं, हम अपनी पहचान खो देते हैं। तो पहली चीज ये हो गई। दूसरा देखते हैं, पर ऐसे लोगों का साथ करना और बुरा होता है। कैसे लोगों का? जो हमारी ही बात को ऊपर रखते हैं, क्योंकि ऐसी दशा में ना तो हमारे ऊपर कोई दबाव रहता है और ना हमारे लिए कोई सहारा रहता है। अब दूसरी चीज कहिए कि भाई ऐसा भी नहीं होना चाहिए कि जो हमको ही ऊपर रखे। जब हमको ही ऊपर रखेगा तो हम क्या सोचेंगे, ओह अब तो मैं हूं, जो मैं चाहूं जो मैं कहूं वही होगा, वही सही है, हमको डर नहीं रहेगा, हमको जिम्मेदारी नहीं रहेगी, हमको किसी को जवाब नहीं देना पड़ेगा। तो वो दोस्ती भी क्या है, वो दोस्ती भी खराब है। ठीक है, तो ये भी नहीं होना चाहिए। दोनों अवस्थाओं में जिस बात का भय रहता है उसका पता युवा पुरुषों को प्राय बहुत कम चलता है। इस चीज का पता हमको अभी नहीं चलता है, हमको बाद में जाके पता चलता है। तो अभी अगर आपको फ्रेंड ऐसा मिल जाएगा कि दृढ़ संकल्प उसका चल रहा है, तो आप बोलोगे अरे मुझे तो टेंशन ही नहीं है, मेरा फ्रेंड बैठा है ना, ये सब चीजें कर लेता है, मैं तो बिल्कुल टेंशन फ्री हूँ। तो ये भी गलत है। क्यों? क्योंकि आप उसके सहारे बन गए हो। और अगर आप सबसे ऊपर होते हो कि मेरे अलावा मेरे फ्रेंड्स कुछ नहीं करते हैं, मैं जो बोलूँ वही करते हैं, तो इसका मतलब क्या है, फिर अब आप उसके आगे नहीं बढ़ सकते, अब आपको और किसी चीज़ का डर नहीं है, आपको जिम्मेदारी का पता नहीं है, तो वो भी गलत है। तो ये सब चीज़ें हमको बाद में पता चलती हैं। यदि विवेक से काम लिया जाए तो ये भय नहीं रहता, पर युवा पुरुष प्राय विवेक से काम नहीं लेते। जो जवान लोगों की बात कर रहे हैं, जो युवा लोग होते हैं वो क्या करते हैं, विवेक नहीं होता उनके पास कि भाई हाँ धैर्य से काम कर लें, कि चलो धीरे धीरे टाइम से हो जाएगा, बुद्धि से काम कर लें, ये चीज़ उनके अंदर नहीं होती। कैसे आश्चर्य की बात है कि लोग एक घोड़ा लेते हैं तो उसके गुण दोष कितना परख कर लेते हैं, पर किसी को मित्र बनाने में उसके पूर्ण आचरण और प्रकृति आदि का कुछ भी विचार और अनुसंधान नहीं करते।
जब हम एक छोटी सी चीज़ भी लेते हैं, यहाँ पे घोड़े का एग्जाम्पल दिया है, हम कुछ भी बोलते हैं, हम छोटी सी छोटा पेन भी अगर लेते हैं ना, तो पेन को भी हम चला के देखते हैं कि सही चल रहा है नहीं चल रहा है, उसकी ग्रिप देखते हैं, उसका पॉइंट देखते हैं और किस तरह से चल रहा है, सब चीज़ें देखते हैं ना। लेकिन जब हम फ्रेंड बनाते हैं तो हम फ्रेंड के पीछे का बैकग्राउंड नहीं देखते हैं, वो किस तरह का है, किस फैमिली से आता है। मतलब ऐसा नहीं कह रहे हैं कि भाई अमीर होना चाहिए, नहीं, यानी उसके विचार कैसे हैं, वो सोच कैसी रखता है, वो किस तरह से बात करता है, उसको आगे अपने भविष्य के बारे में क्या-क्या चीज़ें हैं। तो हम ये सब चीज़ें नहीं सोचते हैं, हम बस सोचते हैं दोस्त बनाना है, है ना। तो ये चीज़ क्या है, जब हम छोटी सी चीज़ लेते हैं उसके लिए भी इतना विचार करते हैं, तो जब दोस्त जिसके ऊपर हमारी आधी लाइफ डिपेंड हो जाती है उसी को हम सोचते नहीं हैं। तो ये चीज़ कही गई है। नेक्स्ट, वे उसमें सब बातें अच्छी अच्छी मानकर अपना पूरा विश्वास जमा लेते हैं। जब हम फ्रेंड बनाते हैं तो उसमें हमको कुछ बुरा दिखता ही नहीं है, हमको सब कुछ अच्छा अच्छा दिखता है कि नहीं मेरे दोस्त में तो ये अच्छी चीज़ है, ये अच्छी चीज़ है, ये अच्छी चीज़ है, हम सारी चीज़ें उसमें अच्छा ही देखते हैं। तो वो चीज़ हम दिमाग नहीं लगाते कि हमको क्या करना चाहिए। हंसमुख चेहरा, बातचीत का ढंग, थोड़ी सी चतुराई, ये सब, और ये थोड़ा सा साहस वाहस, ये सब दो चार बातें जो हैं ये देखकर लोग चटपट अपना बना लेते हैं। मतलब ये देखकर हम क्या कर लेते हैं, अपने फ्रेंड, अपना फ्रेंड बना लेते हैं, भाई अच्छा मेरा फ्रेंड हाँ हैंडसम है, मस्त है, हंसमुख में है, जोक वोक मारता है और उसके अंदर बहुत सारा साहस है, मतलब कभी किसी किसी दोस्त से लड़ाई हो जाए तो मेरा ये वाला फ्रेंड आ सकता है। तो हम ये चीज़ें देख के अपना फ्रेंड बनाते हैं कि फ्रेंड ऐसा हो। आप काफ़ी लोग ऐसे होते होंगे जो फ्रेंड्स में बहुत वो देखते होंगे कि मुझे फ्रेंड ऐसा बनाना है, वैसा बनाना है, लेकिन दोस्ती, दोस्ती ऐसे व्यक्ति से करो कि बस जो मुसीबत के टाइम तुम्हारे साथ खड़ा हो ना, आपको कभी उसकी शक्ल देखनी है कि भाई फेस देख के, उसका पैसा देख के, उसका स्टैंडर्ड देख के, इस तरह से दोस्ती कभी नहीं करनी चाहिए ना। तो यही कुछ कुछ बातें यहाँ पर हम देखेंगे जिससे हमको ये समझ में आएगा कि फ्रेंड एक्चुअल में होने कैसे चाहिए। तो हम ऐसे तरह के दोस्त बना लेते हैं। हम लोग ये नहीं सोचते हैं कि मैत्री का उद्देश्य क्या है, हम ये नहीं सोचते कि फ्रेंडशिप एक्चुअल में होता क्या है, तथा जीवन के व्यवहार में उसका कुछ मूल्य भी है। है भाई, दोस्त बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। ये बात हमें नहीं सूझती कि वह एक ऐसा साधन है जिससे आत्मशिक्षा का कार्य बहुत सुगम हो जाता है। दोस्त अगर आपका सही होगा, दोस्त अगर आपके अनुसार होगा, मतलब जैसा आगे आपका जीवन चाहते हो आप कि अच्छा जीवन हो, मेरा जीवन में पढ़ाई हो, मैं आगे जॉब करूं, अगर उसी तरह का आपको दोस्त मिलता है तो फिर क्या हो जाएगा, आप बहुत बहुत सारी चीज़ें जो है वो खुद से ही सीख जाते हैं, क्योंकि अपने फ्रेंड के अंदर कुछ अलग क्वालिटीज़ होंगी, आपके अंदर कुछ होगा और आप दोनों का मिक्सचर होके कुछ नई चीज़ निकल कर आएगी। तो बहुत सारी चीज़ें आप खुद से ही सीख लेते हो। अगर फ्रेंड ही बेकार बनाओगे तो उसे बेकार चीज़ें सीखोगे तो कहाँ आत्मशिक्षा होगी, फिर तो आत्मशिक्षा होने से रही। तो इसीलिए हमको अच्छे फ्रेंड्स देखने चाहिए। नेक्स्ट, एक प्राचीन विद्वान का वचन है, विश्वास पात्र मित्र से बड़ी भारी रक्षा रहती है। जिसे ऐसा मित्र मिल जाए उसे समझना चाहिए कि खजाना मिल गया। विश्वास पात्र मित्र जीवन की एक औषधि है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि वे उत्तम संस्कारों से हमें दृढ़ करेंगे, दोषों और त्रुटियों से हमें बचाएंगे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करेंगे। जब हम कुमार्ग पर पैर रखेंगे तब वे हमें सचेत करेंगे, जब हम हतोत्साहित होंगे तब वे हमें उत्साहित करेंगे। सारांश ये है कि वे हमें उत्तमता पूर्वक जीवन निर्वाह करने में हर तरह से सहायता करेंगे। भाई एक विद्वान का वचन है, एक प्राचीन विद्वान है, वो कहते हैं कि भाई विश्वास पात्र जो मित्र है ना, वो सबसे बड़ी रक्षा है। अगर आपको एक ट्रस्ट वर्दी पर्सन मिल जाता है, एक ऐसा फ्रेंड मिल जाता है जिस पे आप विश्वास रख सकते हो, तो समझो आपने दुनिया की सबसे अच्छी चीज अपने पास हासिल कर ली है। फ्रेंड अगर आपका विश्वास पात्र है ना, तो आधी चीजें आपकी वहीं सॉल्व हो जाती है। क्यों? क्योंकि बहुत सी ऐसी बातें होती हैं जो हम शायद फैमिली वालों को भी नहीं बताते ना, वो बात हम फ्रेंड को बता देते हैं। क्यों? क्योंकि फ्रेंड हमको जज नहीं करते हैं, वो ऐसे नहीं कहते अरे तूने ऐसे क्यों किया, वो हमारी बात सुनते हैं, वो समझते हैं। फिर हमको अगर सही लग, वो उसको सही लगता है, उसको लगता है कि यार तूने ये चीज़ गलत की थी, तो वो उस चीज़ के बारे में बताते हैं, तो तब हम फ्रेंड्स के सामने खुल के बोल पाते हैं, है ना। तो इसीलिए विश्वास पात्र मित्र हमारे पास होना चाहिए। ये बहुत बड़ा एक खजाना है हमारे लिए। जिससे मित्र मिल जाता है ना ऐसा, तो समझो वो खजाना है, बिल्कुल खजाना ही है। आप अपनी हर एक बात बोल सकते हो एक ऐसे व्यक्ति को जिसको आपको लगता है कि इसको मैंने बता दिया, यहाँ से बात दूसरे पर, दूसरे के पास नहीं जाएगी, तो समझ लो कि आपके पास बिल्कुल एक आईना है आपका, जिसको आप सब कुछ कह के बता पाते हो। तो विश्वास पात्र बहुत जरूरी है। ये क्या है? ये एक औषधि की तरह है, एक दवाई की तरह है। जैसे हम बीमार हो जाते हैं तो हमको क्या होता है, हमको दवाई दे के उसको ठीक करते हैं। ऐसे अगर आपको कोई दुख होता है और अगर आपके पास कोई विश्वास पात्र मित्र है तो आप उसको सारी चीज़ें बताते हो, फिर वो आपके प्रॉब्लम्स को सॉल्व करता है, तो वो एक तरह से क्या करता है, दवाई का ही काम करता है। तो ऐसा विश्वास पात्र मित्र सबके जीवन में होना चाहिए, ठीक है। हमें अपने मित्रों से यह आशा रखनी चाहिए कि क्या है, वो उत्तम संस्कार वाला हो ना, और दोषों से हमको, त्रुटियों से हमको दूर करे, हमको जब हम कुछ गलती करें तो हमको उससे दूर करे, हमारे सत्य, पवित्रता और मर्यादा के प्रेम को पुष्ट करें। मतलब जो चीज़ हम मर्यादा के साथ किसी चीज़ को किस तरह से सही तरीके से करना है उस पर हमको बताए कि ये तुम्हें इस तरीके से करना चाहिए, मर्यादा में रह के करना चाहिए। जब हम कुमार्ग पर पैर रखें, मतलब गलत रास्ते पर जाएं, तब वे हमें सचेत करें, तब हमको बोले कि भाई गलत कर रहा है तू, तुझे नहीं करना चाहिए ऐसे, तो ये चीज़ हो। अगर हम हतोत्साहित, यानी कि जब हम थोड़े से डिसहार्टेड हो जाएं तो हमको उत्साहित करें, हमको कहे नहीं तुम्हें करना है। मान लो कोई चीज़ हम नहीं कर पा रहे हैं तो उसके लिए नहीं नहीं मैं बैठा हूँ ना, तू कर तो सही, मैं तेरे को हेल्प करूंगा। तो ये इतनी लाइन कोई कह देता है तो हमारा भरोसा ऐसा हो जाता है कि बस अब तो करके दिखाना है, साहस बिल्कुल बढ़ जाता है। तो इस तरह से हमको उत्साहित करें। सारांश ये है कि भाई अगर आपको जीवन निर्वाह करना है, अगर आपको जीवन को सही तरीके से जीना है, तो उसके लिए आपको क्या होना चाहिए, एक अच्छा और सच्चा और विश्वास पात्र मित्र मिलना चाहिए, तभी आप इस चीज़ को आगे कर सकते हो।
सच्ची मित्रता में उत्तम से उत्तम वैद्य की सी निपुणता और परख होती है, अच्छी से अच्छी माता का सा धैर्य और कोमलता होती है। ऐसे ही मित्रता करने का प्रयत्न पुरुष को करना चाहिए। भाई सच्ची मित्रता कैसे होनी चाहिए? उत्तम से उत्तम, जैसे एक वैद्य होता है उसकी तरह होनी चाहिए कि जैसे एक वैद्य जो होता है वो पूरा निपुण होता है, सारी चीजें पूरी तरह से परख के हमको सब चीजों में सही ट्रीटमेंट देता है, वैसे ही हमारा मित्र होना चाहिए। और एक जैसे माता होती है ना, एक माता के अंदर जो जैसे धैर्य होता है कि वो बच्चे की सारी बात समझती है या वो कुछ करता है तो उसको धैर्य के साथ देखती है, ऐसे ही हमारा मित्र भी होना चाहिए जो हमें धैर्य के साथ हमारी बातों को समझे और हमको फिर उसी के अनुसार हमको सुझाव दे। तो ऐसा होना चाहिए। कोमलता होनी चाहिए, यानी सॉफ्ट हार्टेड होना चाहिए कि हाँ अगर हम कुछ बता रहे हैं तो वो उसको समझे, उसको गंभीरता से ले। ऐसा नहीं कि अरे तुम अपना दुखड़ा सुना रहे हो, वो सामने से दोस्त तुम्हारे पर हंस रहा है, अरे क्या है यार तू सारा दिन रोता ही रहता है, ऐसे अगर वो बोल रहा है तो मतलब वो आपके इमोशंस की कदर नहीं कर रहा है, तो कहीं ना कहीं वो कौन है, वो आपका फ्रेंड नहीं है। क्योंकि अगर आप परेशान हो और वो आपकी परेशानी में परेशान होता है तब आप समझो कि सही दोस्त के पास हो। और अगर आप परेशानी बता रहे हो, सामने वाला उस पर हंस रहा है कि अरे अरे टेंशन मत ले, टेंशन ले, हो जाएगा सब ठीक हो जाएगा, ऐसे नहीं, वो ऐसे बोले कि सब ठीक हो जाएगा, लेकिन उसके बोलने का तरीका हो और साथ में उसका सुझाव भी हो कि अरे ठीक हो जाएगा, देखिए ऐसे करेंगे तो ये हो जाएगा। इस तरह से अगर वो आपको सुझाव देके ये चीज कह रहा है कि ये इस तरह से सही हो जाएगा, तब समझो कि आप सही दोस्त के पास खड़े हो, सही दोस्त को अपना दुखड़ा सुना रहे हो। तो हर किसी को भी हम अपना दुखड़ा नहीं सुना सकते ना, तो इसलिए ये चीज हमको मित्रता के तौर पे बताइए। छात्रावास यानी कि हॉस्टल में तो मित्रता की धुन सवार रहती है। हॉस्टल में तो सब ऐसे रहते हैं, अरे दोस्त ही सब कुछ हैं, बिल्कुल दोस्त ही सब कुछ होते हैं। मित्रता हृदय से उमड़ी पड़ी रह, पड़ती है, मतलब बस दिल में ऐसा रहता है कि बस मित्रता ही मित्रता है, हर टाइम हमको दोस्ती ही दिखती है। पीछे के जो स्नेह बंधन होते हैं उसमें ना तो उतनी उमंग रहती है और ना उतनी खिन्नता रहती है। जो पीछे के स्नेह बंधन है यानी कि जो माता पिता हैं, जो हमारे और बंधन हैं, हम उनसे ना तो इतने ज़्यादा खिन्न यानी कि इतने ज़्यादा दुखी रहते हैं, ना ही इतने ज़्यादा खुश रहते हैं, मतलब नॉर्मल रहते हैं, न्यूट्रल रहते हैं ना। लेकिन जब हम हॉस्टल में होते हैं तो हॉस्टल में सबसे बड़ा सहारा ही हमारे दोस्त होते हैं। तो दोस्त उस टाइम दोस्ती दोस्ती हमको यही चीज़ें दिखती हैं कि भाई हर काम हम दोस्त के साथ ही करते हैं, तो क्योंकि घर वाले तो हमारे साथ होते नहीं है, है ना। बाल मैत्री में जो मग्न करने वाला आनंद होता है, जो हृदय को भेदने वाली ईर्ष्या और खिन्नता होती है, वह और कहाँ। बचपन में जब हम छोटे थे तो हम क्या होते हैं, हम थोड़े से किसमें रहते हैं, अपने आनंद में ही रहते हैं। छोटी छोटी बातों पे हम परेशान हो जाते हैं, छोटी छोटी बातों पे हम दुख करने लग जाते हैं। और ये सारी चीज़ें कि भाई कब मधुरता है, कब हम प्रेम दिखा रहे हैं, कब हम अनुरुक्ति कर रहे हैं, प्रेम कर रहे हैं, कब हमको स्वीटनेस दिखानी है। तो कभी तो हम क्या हो जाते हैं, खुश हो जाते हैं, कोई हमारी बात मान लेता है तो हम फटाफट खुश हो जाते हैं, जब हमारी कोई बात नहीं मानता तो हम दुखी दुखी हो जाते हैं। तो बचपन में हम इस तरह से छोटी छोटी चीज़ करते हैं कि दोस्त हमारे साथ बैठा है, खेल रहा है, तो हम बोलते हैं अरे हाँ ये मेरा दोस्त अच्छा है, मेरे साथ खेलता है। दूसरे दिन उस दोस्त ने लड़ाई कर ली, हम छोटे बच्चे क्या बोलते हैं, मेरे को तो उसके साथ खेलना ही नहीं है, वो तो बेकार है, मेरे साथ तो लड़ाई करता रहता है। तो उस टाइम पे क्या होता है, मतलब कुछ पल में कुछ हो जाते हैं, कुछ पल में कुछ हो जाते हैं। तो बच्चों वाली मित्रता ऐसी होती है। क्वेश्चन आएगा अभी आप, आपके आगे ही है ना।
हृदय के कैसे कैसे उद्गार निकलते हैं, वर्तमान कैसा आनंदमय दिखाई पड़ता है और भविष्य के संबंध में कैसे लुभावने वाली कल्पनाएं मन में रहती हैं, कितनी जल्दी बातें लगती हैं और कितनी जल्दी मान मानना मनाना होता है। यानी यही कि बच्चे जब छोटे होते हैं तो फटाफट कोई बात मन को फटाफट लग जाती है, फिर जल्दी से मान भी जाते हैं, जिससे कल सर फोड़ के लड़ाई कर रहे थे दूसरे दिन उनके साथ ही रह जाते हैं। तो इसलिए कहते हैं ना कि बच्चों की लड़ाई में बड़ों को नहीं पड़ना चाहिए। क्यों? क्योंकि बच्चे तो दूसरे दिन वैसे के वैसे हो जाएंगे, बुरे पड़ जाते हैं बड़े लोग। तो जब अगर बच्चे लड़े तो उनको आपस में समझा के उनकी दोस्ती करा दो, बड़ों तक बात जाने ही मत दो कि बड़े बड़ों को बीच में पड़ने चाहिए, अरे तुम्हारे बेटे ने तो मेरे बेटे को ऐसे मारा, ये किया वो किया, नहीं, पढ़ो ही मत। दोनों बच्चों को डांटो, दोनों बच्चों को समझाओ, वहीं पे दोस्ती कराओ, खत्म करो, इस तरह से करना चाहिए। सहपाठी की मित्रता इस युक्ति में हृदय में कितने भारी उथल पुथल का भाव भरा हुआ है। किंतु जिस प्रकार युवा पुरुष की मित्रता स्कूल के बालक की मित्रता से दृढ़, शांत और गंभीर होती है, उसी प्रकार हमारी युवावस्था के मित्र बाल्यावस्था के मित्रों से कई बातों में भिन्न होते हैं। होते ही हैं, बाल्यावस्था में हम रूठना मनाना ये सब चीज चलता रहता है, लेकिन युवावस्था की जो मित्रता होती है वो कैसी होती है? वो हमारी दृढ़ होती है और शांत होती है, गंभीर होती है। हम हर एक चीज सोच समझ के करते हैं, अगर दोस्ती करते हैं तो उसको निभाते हैं। छोटे बच्चे क्या होते हैं, लड़ते झगड़ते रहते हैं, लेकिन बड़ों में क्या आ जाती है, बड़ों में थोड़ी सी समझदारी आ जाती है। तो जब आप बड़े बन जाते हो, जब आप युवा हो जाते हो, जवान हो जाते हो, तब आपकी दोस्ती ऐसी होती है कि वो शायद लाइफ टाइम तक चल सकती है। क्यों? क्योंकि तब आपको दोस्ती का सही मतलब समझ में आ जाता है, आपको पता चल जाता है कि मुझे कैसे दोस्त रखने हैं। आपका दोस्ती के लिए वो शांत स्वभाव होता है, आप शांति से उस दोस्ती को चलाते हो। ऐसा नहीं कि आज लड़ रहे हो कल दोस्ती हो रही है, फिर परसों लड़ रहे हो फिर दोस्ती हो रही है, ये नहीं होता है ना, वो बचपन में होता है। लेकिन जैसे हम युवा हो जाते हैं तब हमारी दोस्ती एक ट्रैक पे आ जाती है, बिल्कुल शांत स्वभाव के साथ वो चलती रहती है। मैं समझता हूँ कि मित्र चाहते हुए बहुत से लोग मित्र के आदर्श की कल्पना मन में करते होंगे, पर इस कल्पित आदर्श से तो हमारा काम जीवन की झंझटों में चलता नहीं। भाई हम क्या समझते हैं कि मित्र हम चाहते हैं कि हमारा ऐसा ऐसा हो, हम कल्पना करते हैं हमारा इस तरह का मित्र होना चाहिए, लेकिन पर इस कल्पित आदर्श से तो हमारा काम जीवन की झंझटों में चलता नहीं। मतलब हम जो सोचते हैं जैसा हमको चाहिए वैसा मित्र हमको नहीं मिलता, हम उस झंझट में फंसे रह जाते हैं। तो मित्र किस किस तरह के होने चाहिए, देखो। सुंदर प्रतिमा, मन भावनी चाल और स्वच्छंद प्रकृति, ये दो चार बातें देखकर मित्रता की जाती है। पर जीवन संग्राम में साथ देने वाले मित्रों में इनमें से कुछ अधिक बातें चाहिए। भाई हमको लगता है कि सुंदर प्रतिमा यानी अच्छा होना चाहिए, दिखने विखने में बढ़िया लगना चाहिए, है ना। मन भावनी चाल यानी कि जैसा हम बोले उस तरह का होना चाहिए, जैसा हम सोचते हैं वैसा वाला होना चाहिए, तो मन भावनी चाल। स्वच्छंद प्रकृति, बिना किसी आजाद पंछी के जैसा वो चाहे वैसे चलने वाला होना चाहिए, हम ऐसा सोचते हैं ना, इस तरह का मित्र हम देखते हैं। लेकिन जीवन संग्राम में यानी जीवन में हमको किस तरह का व्यक्ति, किस तरह का मित्र होना चाहिए, उसके लिए कुछ थोड़ी सी और बातें ऐड होनी चाहिए।
मित्र केवल उसे नहीं कहते जिसके गुणों की तो हम प्रशंसा करें, पर जिससे हम स्नेह न कर सके। मित्र वो नहीं होता है कि जिसके आप गुणों की तारीफ करो, अरे तुम तो बहुत अच्छे हो, तुम तो बहुत अच्छे हो, तुम तो इसमें भी अच्छे हो, तुम तो इसमें भी अच्छे हो, लेकिन स्नेह नहीं हो। स्नेह यानी कि प्यार नहीं हो, आपको उसके प्रति वो लगाव नहीं हो, तो वो फिर मित्र नहीं है। अगर लगाव है तो वो मित्र है, फिर चाहे तुम उसकी बुराइयां करो, उसके सामने बुराइयां करो, लेकिन अगर लगाव है तो ही समझो वो मित्र है। ऐसा नहीं कि आप उसके गुणों की तारीफ करो, जैसे मान लो कोई गर्ल है या कोई बॉय है, अच्छे से कपड़े पहन के आके आप बोलो कितना मस्त लग रहा है, कितना बढ़िया लग रहा है, कितना अच्छा लग रहा है, लेकिन आपको उसके अंदर से वो भाव नहीं है कि अरे यार सच मन से वो अंदर वाला फील नहीं आ रहा कि सच में कितना मस्त लग रहा है ना ये, वो वाली चीज आपके अंदर से नहीं आ रही है। आप बस उसके कपड़े, उसकी सारी चीजें, उसके स्टाइल, इन सबको जज कर रहे हो, लेकिन वो अंदर से वो होता है ना कि मस्त लग रहा है, कुछ भी कहो बढ़िया लग रहा है, वो वाली चीज आपको नहीं आ रही है, तो समझो आप मित्र नहीं हो। जिससे अपने छोटे-छोटे काम तो हम निकलवाते निकालते जाएं, पर भीतर ही भीतर घृणा करते रहें कि छोटे-छोटे काम करवा रहे हो कि मेरा ये काम कर दे, मुझे आज ये लेसन पढ़ा दे, मुझे आज ये नोट्स बना के दे दे। आप छोटे-छोटे काम तो करवा रहे हो बहुत प्यार से बात करके, लेकिन अंदर ही अंदर क्या कर रहे हो, उसे हेट करते हो कि यार इससे तो मेरे को मुझे समझ में नहीं आता, इसकी तो हैंड राइटिंग इतनी अच्छी है, मुझे तो अच्छी नहीं लग, मेरे को अच्छा नहीं लगता, मैं चाहता हूँ कि इसकी हैंड राइटिंग ऐसी नहीं होनी चाहिए। तो वो क्या है, वो भी एक घृणा है। मित्र सच्चे पथ प्रदर्शक के समान होना चाहिए, यानी सही रास्ता दिखाने वाला होना चाहिए जिस पर हम पूरा विश्वास कर सकें कि अगर हमारा दोस्त हमारा सही होगा और हमको बोल रहा है कि भाई इस रास्ते पे चल, इस तरह से पढ़ाई कर, इस तरह से टाइम टेबल बना, तो वो आपका सही मित्र हो। पथ प्रदर्शक अच्छा होना चाहिए, ठीक है। भाई के समान होना चाहिए जिससे हम अपना प्रीति पात्र बना सके। एक भाई की तरह होना चाहिए जिसको हम अपना प्रीति पात्र, यानी कि जो हम अपने मन में सोच रहे हैं, जो दुख है, वो सारी चीजें हम उसको बता पाए, ऐसा होना चाहिए। हमारे और हमारे मित्र के बीच सच्ची सहानुभूति होनी चाहिए, यानी जैसा हम अनुभव करते हैं हमारा दोस्त भी वैसा हमारा अनुभव करे, ऐसा होना चाहिए, जिससे एक के हानि लाभ को दूसरा अपना हानि लाभ समझे। मित्रता के लिए आवश्यक नहीं कि दो मित्र एक ही प्रकार का कार्य करते हो। देखो यहाँ पहले यहाँ से समझते हैं कि भाई सहानुभूति होनी चाहिए, और ऐसा होना चाहिए कि अगर एक को लाभ हो रहा है, हानि हो रही है, तो दूसरा उस चीज को समझे कि हाँ भाई इसको लाभ हानि हो रही है या इसको दुख है, तो वो अप, उसको भी अपना दुख समझे कि अरे मेरा फ्रेंड दुखी है, तो उसको भी अंदर ही अंदर से दुख लगे कि अरे यार मेरा फ्रेंड दुखी है तो मैं खुश कैसे रह सकता हूँ। इस तरह से होना चाहिए। अगर वो प्रॉफिट, उसको किसी बात का प्रॉफिट हुआ है तो हम भी खुश हो कि अरे मेरे, मेरा भाई जो है, मेरा फ्रेंड जो है वो इतने अच्छे मार्क्स लेके आया है, तो अंदर से खुशी हो, ना कि घृणा हो। सामने से बोलो अरे वाह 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 तो तेरे तो बहुत अच्छे मार्क्स आए, लेकिन अंदर से बोले यार इतने इतने अच्छा इतने अच्छे मार्क्स आने नहीं चाहिए थे, तो वो फिर घृणा हो जाएगी, वो फ्रेंड फ्रेंड नहीं है। अगर आपके मन में हल्का सा भी ऐसा डाउट आ जाता है ना कि आप उसकी तरक्की पे जेलेसी कर रहे हो, तो सोचो कहीं ना कहीं आप उसके फ्रेंड नहीं हो। अपने आप को ही बोल दो कि मैं उसका फ्रेंड नहीं हूँ, तो अपने आप को धोखे में नहीं रखोगे कि मैं उसका फ्रेंड हूँ। तो ये चीज नहीं होनी चाहिए, बिल्कुल अंदर से क्लियर रहो, बिल्कुल क्लियर।
जैसे अंदर से हो वैसे बाहर से हो। अगर ऐसे रहोगे तो दोस्ती निभेगी, वरना तो कभी नहीं निभने वाली। ठीक है, नेक्स्ट आगे, ये आप दो मित्र एक ही प्रकार का कार्य करते हो या एक ही रुचि के हो, इस प्रकार प्रकृति और आचरण की समानता भी आवश्यक या वांछनीय नहीं है। ऐसा नहीं है कि आपका फ्रेंड जैसा हो वैसे ही आप हो, जैसा उसका सब्जेक्ट है वैसा ही आपका सब्जेक्ट होना चाहिए, जैसा आपको अच्छा लगता है वैसा ही उसको लगना चाहिए, ये जरूरी नहीं है। दो भिन्न प्रकृति के मनुष्यों में बराबर प्रीति, बराबर प्रीति और मित्रता रही। दो अलग-अलग टाइप के मनुष्य हैं और उनमें भी सेम प्यार हो सकता है। अलग-अलग टाइप यानी कि उसकी स्ट्रीम अगर अलग है, उसका सोचने का तरीका अलग है, एक दोस्त है बहुत शांत रहता है, एक दोस्त है बहुत ही हुड़दंगी है, तो ज़रूरी नहीं है कि नेचर सेम होना चाहिए, आचरण सेम होना चाहिए। आपकी दोस्ती कैसी है वो डिपेंड करती है। तो आप अलग-अलग हो, आपके विचार अलग-अलग हो, इससे कुछ नहीं फर्क पड़ता है, बस दोस्ती होनी चाहिए। राम और धी, राम धीर और शांत प्रकृति के थे। राम जी जो थे वो बिल्कुल शांत थे, धैर्य था उनमें, जबकि उनके भाई लक्ष्मण जो थे वो क्या थे, उग्र यानी कि गुस्से वाले थे और उद्वित यानी कि बिल्कुल तेज स्वभाव के थे। तो उन दोनों में क्या था, दोनों अलग-अलग थे। राम जी धैर्य थे, शांत थे, तो वो गुस्से वाले थे, लेकिन फिर भी कहीं भी अगर एग्जाम्पल दिया जाता है भाइयों का तो राम लक्ष्मण का दिया जाता है, क्योंकि उनके अंदर प्रेम बहुत था एक दूसरे के लिए, चाहे वो अलग-अलग स्वभाव के थे लेकिन उनके अंदर प्रेम बहुत था, तो इसलिए मित्रता भी ऐसी ही होनी चाहिए। पर दोनों भाइयों में अत्यंत प्रगाढ़ स्नेह था। उदार तथा उच्चाशय कर्ण, यानी उदार यानी कि बहुत उदार खुले दिल वाले, और उच्चाशय यानी कि बिल्कुल विशुद्ध आत्मा वाले, जिसकी आत्मा बिल्कुल शुद्ध हो, ऐसे कर्ण जो थे, कर्ण और लोभी दुर्योधन, दुर्योधन कैसे थे, लोभी थे, लेकिन दोनों के स्वभाव में भी क्या थे, अलग-अलग विशेष मतलब समानता नहीं थी, लेकिन फिर भी उन दोनों के बारे में क्या कहा जाता है कि उनकी मित्रता बहुत खूब थी, अच्छी थी। तो स्वभाव अलग-अलग था, आचरण अलग-अलग था, लेकिन फिर भी उनकी दोस्ती का उदाहरण दिया जाता है। ये कोई बात नहीं है कि एक ही स्वभाव और रुचि के लोगों में ही मित्रता हो सकती है, ठीक है, जरूरी नहीं है ना। समाज में विभिन्नता देखकर लोग एक दूसरे की ओर आकर्षित होते हैं। जो गुण हमें नहीं है, हम चाहते हैं कि कोई ऐसा मित्र मिले जिसमें वह गुण हो। बिल्कुल समाज में क्या है, भिन्न विभिन्नता बहुत ज्यादा है, हर व्यक्ति एक दूसरे से भिन्न है, तो हम भिन्नता की ओर ही अट्रैक्ट होते हैं। अगर हम जैसे हैं वैसा ही हमको सामने वाले से मिल जाता है तो हम क्या लगते हैं कि यार मैं जैसा हूँ वैसा ही है, मतलब उतना एक्साइटेड नहीं लगता है। इसलिए हमको दुनिया में बहुत भिन्नता दिखती है और भिन्नता होना एक फ्रेंडशिप के लिए भी ज़रूरी है कि आपका फ्रेंड आपसे भिन्न है तो आपको काफ़ी चीज़ों में एक अलग चीज़ का एक्सपीरियंस करने को मिलेगा, खुद जैसा ही मिल जाएगा तो फिर वो एक्साइटमेंट नहीं रहता है।
चिंताशील मनुष्य प्रफुल्लित चित्त का साथ ढूंढता है। क्या क्या होता है भाई, जो चिंता वाला होता है, जो टेंशन में रहता है, हमेशा गुमसुम रहता है, उसको चाहिए होता है कि कोई खुश मिजाज वाला व्यक्ति मिल जाए मुझे। निर्बल यानी जो कमजोर होता है वो सोचता है कि मुझे बलि मिल जाए। होता है ना कि एक लड़ाई में इतना अच्छा नहीं है, दोस्त से लड़ाई वड़ाई हो जाएगी तो कहाँ से कैसे करूँगा, तो वो चाहता है कि मेरा एक ऐसा फ्रेंड हो जो बहुत पावरफुल हो कि पीट वीट दे किसी को, ना, तो इस तरह से होना चाहिए। धीर यानी कि जो धैर्य रखने वाला होता है उसको उसको क्या चाहिए होता है कि एक उत्साही यानी बहुत एक्साइटेड वाला व्यक्ति मिल जाए मुझे फ्रेंडशिप में। उच्च आकांक्षा वाला चंद्रगुप्त युक्ति और उपाय के लिए चाणक्य का मुंह ताकता था। जो चंद्रगुप्त थे वो चाणक्य उच्च मतलब कोई उक्ति चाहिए होती है या कोई चीज अगर उसको सोचनी होती थी या कोई उपाय चाहिए होता था, सॉरी उक्ति नहीं युक्ति है ना, कोई युक्ति चाहिए होती थी, कोई उपाय चाहिए होता था, तो वो क्या करता था, चाणक्य का मुंह ताकता था। ऐसे ही नीति विशारद यानी नीति में महान कौन, अकबर जो है मन बहलाने के लिए किसके, बीरबल की ओर देखते थे। तो हर कोई किसी न किसी के ऊपर डिपेंड होता था, क्योंकि जो चीजें उसके अंदर नहीं होती थी वो किसी और में ढूंढता था। तो ये विभिन्नता होना भी जरूरी है, क्योंकि विभिन्न स्वभाव को अगर आप लोगे तो कहीं ना कहीं जो कमी होगी ना आपके जीवन की, वो पूरी हो जाती है। तो मित्र एक जैसा हो, एक स्वभाव का हो, आपको आइसक्रीम अच्छी लगती है तो आपके मित्र को भी आइसक्रीम अच्छी लगे, ये ज़रूरी नहीं है, है ना। तो अलग-अलग चीज़ें हो सकती है, लेकिन सबसे बड़ी चीज़ है मित्रता होनी चाहिए, एक प्रेम होना चाहिए, एक लगाव होना चाहिए। मित्र का कर्तव्य इस प्रकार बताया गया है कि उच्च और महान कार्यों में इस प्रकार सहायता देना, मन बढ़ाना और साहस दिलाना कि तुम अपनी निज की सामर्थ्य से बाहर काम कर जाओ। मित्रता का कर्तव्य क्या होता है? मित्र का कर्तव्य, अब ये क्वेश्चन आ सकता है कि एक मित्र का क्या कर्तव्य है, तो एक मित्र का ये कर्तव्य बताया गया है कि उच्च और महान कार्यों में, जो बड़े काम होते हैं, जो महान काम होते हैं, उसमें इस प्रकार की सहायता देना और कहना कि अरे तुम कर लोगे, साहस दिलाना कि अरे तुम्हारे अंदर है वो पोटेंशियल है तुम्हारे अंदर, तुम वो काम कर लोगे, ये चीजें होनी चाहिए एक मित्र के अंदर। कि जब आप कहीं पर डिसहार्टेड हो जाओ, आपको लगे मैं नहीं कर सकता, तो वो कहे अरे नहीं नहीं हो जाएगा, तेरे से हो जाएगा, तू कर लेगा, अभी नहीं हो पाएगा, धीरे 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 हो जाएगा। इस तरह से मित्र का एक कर्तव्य बनता है कि वो अपने दूसरे मित्र को साहस दे, है ना। नेक्स्ट, ये कर्तव्य उसी से पूरा होगा जो दृढ़ चित्त और सत्य संकल्प का हो। और ये कैसे पूरा होगा कि ऐसा फ्रेंड हो जो क्या हो, दृढ़ चित्त, यानी जिसका चित्त जो है, जिसका दिमाग जो है बिल्कुल दृढ़ हो कि नहीं तू कर लेगा, इस तरह से हो, बिल्कुल अपने इरादों पे खरा उतरने वाला हो। सत्य संकल्प यानी कि सही सही संकल्प, सही इरादा रखने वाला हो, तभी होगा संकल्प, जिसको हम इच्छा भी कहते हैं, सही इच्छा रखने वाला होगा। इससे हमें ऐसे ही मित्रों की खोज में रहना चाहिए जिससे, जिनमें हमसे अधिक आत्मबल हो। इसलिए हमको ऐसा फ्रेंड देखना चाहिए जो हमसे ज्यादा आत्मबल, यानी जिसके अंदर क्या होना चाहिए भी हाँ कर सकता है, ये तो चीज़ कर सकता है, वो चीज़ें होंगी। अगर ऐसा फ्रेंड अगर आप लोगे तो आपका जीवन सुधर जाएगा। और अगर डरपोक फ्रेंड होगा कि जो आप करना चाहते हो उसके लिए बोलेगा नहीं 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 मत कर मत कर, इसमें तो और अपन ये हो जाएगा वो हो जाएगा, तो वो और आपको डिसहार्टेड कर देगा और फिर आप आगे कुछ कर ही नहीं पाओगे। क्योंकि आपको एक तो खुद से ही लग रहा है कि यार ये मेरे से नहीं हो रहा, फिर ऊपर से आपका फ्रेंड आके आपको बोल देगा कि अरे नहीं होगा, उल्टा ये खराब हो जाएगा, ये ऐसे हो जाएगा, तो फिर आप सोचोगे नहीं मेरा भी यही सोचना है, मेरा फ्रेंड भी यही बोल रहा है, छोड़ यार नहीं करते हैं, तो वहीं पर ही रह जाएंगे। तो इसलिए आत्मबल जिसका अच्छा हो ऐसा फ्रेंड बनाना चाहिए। हमें उनका पल्ला उसी तरह पकड़ना चाहिए जिस तरह सुग्रीव ने राम का पल्ला पकड़ा था। हमको ऐसे फ्रेंड को लेके चलना चाहिए जिसका आत्मबल अच्छा हो, उसी का पल्ला यानी कि उसका सहारा लेके आगे बढ़ना चाहिए, जैसे सुग्रीव जी ने क्या किया था, राम जी का सहारा लिया था। मित्र हो तो प्रतिष्ठित और शुद्ध हृदय के हो, मृदुल और पुरुषार्थी हो, शिष्ट और सत्यनिष्ठ हो, जिससे हम अपने मित्र कैसा होना चाहिए, प्रतिष्ठित होना चाहिए, यानी जिसका बिल्कुल किसी भी बात के लिए वो अड़िग रहना चाहिए। शुद्ध हृदय यानी बिल्कुल प्योर हार्ट होना चाहिए। उसके बाद मृदुल होना चाहिए, मीठा होना चाहिए, पुरुषार्थ होना चाहिए, उसके अंदर ये चीज़ होनी चाहिए कि कौन सी चीज़ सही है गलत है, मुझे क्या चीज़ करनी है, नैतिकता होनी चाहिए, ये सारी चीज़ें मित्र में होनी चाहिए। शिष्ट होना चाहिए मतलब बिल्कुल डिसेंट होना चाहिए। सत्यनिष्ठ होना चाहिए, हमेशा सत्य पर खड़ा रहने वाला होना चाहिए, अंदर से कुछ बाहर से कुछ ऐसा नहीं होना चाहिए, जिससे हम अपने को उनके भरोसे छोड़ सकें। जिससे क्या हो कि हम अपने आप को उसके भरोसे छोड़ दें कि यार मेरा फ्रेंड है, अच्छा है, मुझे समझने वाला है, मैं इसके पास अपनी प्रॉब्लम ले जाऊंगा तो मुझे ज़रूर कुछ ना कुछ सॉल्यूशन बताएगा। तो ये वाला विश्वास होना चाहिए, तभी आप उसको अपने भरोसे छोड़ सकते हो। ये विश्वास कर सके कि उनसे किसी प्रकार का धोखा ना होगा। ऐसा मित्र नहीं हो कि भाई जिसको आप अपनी सारी चीज़ें बता दो और बदले में आपको धोखा मिल जाए। तो अगर आपका फ्रेंड सत्यनिष्ठ है, शिष्ट है, ये सारी चीज़ें उसके अंदर है, पुरुषार्थी है, तो समझो कि आप बिल्कुल सही फ्रेंड के पास हो और आपको वो कभी भी धोखा नहीं देगा। ठीक है, जो बात ऊपर मित्रों के संबंध में कही गई वही जान पहचान वालों के संबंध में भी ठीक है। अब जान मित्रों के साथ जैसे कहा है वैसे ही जान पहचान यानी कि हमारे आसपास के जो लोग हैं, जो हमारे रिश्तेदार हैं, हमारे घर वाले हैं, उनके बारे में भी क्या कहा गया है कि जान पहचान के लोग ऐसे हों जिनसे हम कुछ लाभ उठा सकते हों, जो हमारे जीवन को उत्तम और आनंदमय करने में कुछ सहायता दे सकते हों, यद्यपि उतनी नहीं जितनी गहरे मित्र दे सकते हैं। अब क्या कह रहे हैं कि जान पहचान के लोग ऐसे होने चाहिए जिनसे आप आनंद उठा सको, जिनसे आपको अच्छा लगे उनके साथ काम करके, उनके साथ बात करके, आप उनसे थोड़ा सा लाभ उठा सको। कैसा लाभ? पैसों वैसों वाला नहीं कह रहे हैं, ऐसा लाभ कि भाई आपको कभी कुछ इमोशनली कुछ समझना हो, कुछ सहायता चाहिए हो, कुछ चीज़ में आप फंस गए हो, आपको उनसे सहायता लेनी हो, तो ऐसा होना चाहिए जो आपकी सहायता कर सके, ना कि आपको बिल्कुल पीछे ही कर दे, आपको कुछ अलग ही विचार डाल दे आपके अंदर। तो रिश्तेदार जो लोग हैं, जान पहचान के लोग हैं, वो भी अच्छे होने चाहिए। यद्यपि फ्रेंड से वो कम होते हैं, यहाँ पे भी देखो भाई दोस्ती को सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंस दी है। दोस्ती से अब भी इस टाइम पे क्या है, आज का जो एज ग्रुप है वो उस टाइम का ग्रुप हमारा ऐसा होता है, हमको सबसे ज़्यादा दोस्त अच्छे लगते हैं, है ना। कोई बात घर वालों की भी हमको नहीं समझ में आती है, लेकिन दोस्त अगर वही बात समझाता है तो हम जल्दी समझ जाते हैं। क्यों? क्योंकि दोस्त के साथ हम कंफर्टेबल होते हैं, हम उसको जज नहीं कर रहे होते हैं जब वो हमको बात बता रहा होता है। वही बात तुम्हारे घर वाले बोलेंगे तुमको लगेगा कि यार जब देखो जब लेक्चर देते रहते हैं, और वही बात तुमको तुम्हारा फ्रेंड बोलेगा तुमको लगेगा अरे नहीं ये तो सही बोल रहा है यार, कहीं ना कहीं सही बोल रहा है। तो क्योंकि हम उसके लिए जजमेंटल नहीं रहते हैं और घर वालों के लिए हम बन जाते हैं, तो वो चीज़ हमको समझनी होती है। तो इसके लिए क्या कहा है कि भाई मित्र जो है, हालांकि कह रहे हैं कि जान पहचान के लोग मित्र से ज़्यादा नहीं होते हैं, लेकिन फिर भी जान पहचान के लोगों के लिए भी हमको क्या होना चाहिए कि उनसे लाभ मिल सके। ऐसा होना चाहिए कि वो ऐसा उल्टा नहीं कि हमारे ऊपर बोझ बन के रख जाए, हमको उल्टा हेल्प करने वाले होने चाहिए। मनुष्य का जीवन थोड़ा है, बहुत छोटा सा जीवन है हम सबका, उसमें खोने के लिए समय नहीं है। यदि क ख और ग हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते, यानी यहाँ पे मनुष्यों के लिए बात की है कि भाई किसी का नाम नहीं दिया, क ख ग अगर हमारे लिए कुछ नहीं कर सकते हैं तो उनको छोड़ दो कि ठीक है भाई नहीं कर सकते हो कोई बात नहीं, क्योंकि जीवन बहुत छोटा है, तो आपको उन्हीं लोगों में अपने टाइम अपने जीवन को वेस्ट नहीं करना है। ना कोई बुद्धिमानी या विनोद की बातचीत कर सकते हैं, ना ही कोई अच्छी बात बतला सकते हैं। अगर ऐसे व्यक्ति हैं आपके आसपास कि जो ना तो बुद्धिमानी की बात करते हैं, ना कोई अच्छी बात करते हैं, ना आपको कोई नई चीज़ सिखा पा रहे हैं, तो आपको उन लोगों के साथ रहना नहीं चाहिए, क्योंकि वहां से ऐसा नहीं है कि वो फ्रेंडशिप हो जाएगी कि यार मतलब ही अगर कुछ सीखने को मिल रहा है तो ही फ्रेंडशिप करो, ऐसा नहीं है। आप उनके साथ रहो लेकिन अपना पूरा टाइम उनके साथ नहीं स्पेंड करो, क्योंकि वहां से आपको सीखने को कुछ नहीं मिल रहा है, क्योंकि जीवन बहुत छोटा है और आपको बहुत सारी चीज़ें सीखनी है। तो अगर आप ऐसे लोगों के साथ हो जहां से आपको कुछ सीखने को ही नहीं मिल रहा है तो आपका जीवन वेस्ट हो रहा है। तो इसके लिए आपको वहां पर उस समय पर वहां नहीं रहना चाहिए। क्या करना चाहिए, ना सहानुभूति द्वारा हमें ढांढस बता सके भाई कोई अगर हम कुछ चीज़ में डिसहार्टेड हो रहे हैं तो हमको बोले कि नहीं सब सही हो जाएगा, ऐसा अगर कोई नहीं कर पा रहा है। ना हमारे आनंद में सम्मिलित हो सकते हैं, अगर हम खुश हो रहे हैं तो हमारे खुशी में खुश नहीं हो रहे हैं, तो ऐसे लोग भी हमारे किसी काम के नहीं है। हमें ना हमें कर्तव्य का ध्यान दिला सकते हैं कि हमें क्या करना चाहिए क्या नहीं करना चाहिए, अगर वो उस चीज़ का एहसास नहीं दिला रहे हैं तो ईश्वर हमें उनसे दूर ही रखे। तो ऐसे लोगों से हमें क्या रहना चाहिए, दूर ही रहना चाहिए। हमें अपने चारों ओर जड़ मूर्तियां सजाना नहीं है, ऐसा नहीं करना है हमारे सामने मूर्तियों की तरह लोग बैठे हैं, हम जो बोल रहे हैं उसमें हाँ जी हाँ जी हाँ जी हाँ जी कर रहे हैं, ऐसे नहीं होने चाहिए ना, क्योंकि वो फिर अपना कुछ तो बताएंगे नहीं, जो हम बोल रहे हैं उसी में हाँ जी हाँ जी करेंगे तो हम कैसे निखर के आएंगे। तो ऐसे लोगों से हमको दूर रहना चाहिए। आजकल जान पहचान बढ़ाना कोई बड़ी बात नहीं है, सही बात है, आप बैठ जाओ कहीं पर भी, हाय हेलो करो, बातचीत करो, जान पहचान हो जाती है। तो जान पहचान करना कोई बड़ी बात नहीं है।
कोई भी युवा पुरुष ऐसे अनेक युवा पुरुषों को पा सकता है जो उसके साथ थिएटर देखने जाएंगे। मतलब हम किसी भी युवा पुरुष यानी कि यहाँ पे सबके लिए बोल रहे हैं, ऐसा पुरुष के लिए नहीं बोल रहे, गर्ल्स बॉयज सबके लिए बोला जा रहा है कि हम लोग आजकल फ्रेंड्स बहुत इजीली बना लेते हैं। कैसे कि अच्छा भाई मेरे को घूमने जाना है, मूवी देखने जाएंगे, थिएटर देखने जाएंगे, तुम चलोगे? हाँ हाँ चलेंगे, चलो भाई थिएटर देखने जाएंगे, नाच रंग में जाएंगे, भाई घूमने फिरने डांस वांस देखने जा रहे हैं, सैर सपाटे पे जा रहे हैं, चौपाटी वौपाटी पे घूमने जा रहे हैं, भोजन का निमंत्रण स्वीकार करें, उसने आपको इन्वाइट किया, पार्टी में जा रहे हो, ये सब चीजें हो रही हैं। यदि ऐसे जान पहचान के लोगों से कुछ हानि ना होगी तो कुछ लाभ भी नहीं होगा। भाई ऐसे लोगों से आपको हानि नहीं होगी, आप उसके साथ एंजॉय तो कर रहे हो, लेकिन कुछ लाभ भी नहीं होगा। पर यदि हानि होगी तो बड़ी भारी होगी। अगर हानि होगी तो क्या, कौन सी होगी? बहुत बड़ी वाली हानि होगी। सोचो तो तुम्हारा जीवन कितना नष्ट होगा, क्योंकि आप बहुत सारा टाइम फालतू फालतू चीजों में वेस्ट कर रहे हो, नाचने जा रहे हो, उनके साथ खाना खाने जा रहे हो, तो ये सारी चीजें अच्छी तो हैं, इसमें कोई बुराई नहीं है, लेकिन आप कहीं ना कहीं क्या कर रहे हो, अपना समय नष्ट कर रहे हो। यदि ये जान पहचान के लोग उन मनचले युवकों में से निकले जिनकी संख्या दुर्भाग्यवश आजकल बहुत बढ़ी हुई है। मनचले युवक यानी कि आजकल ऐसे लोग बहुत ज्यादा मिल जाएंगे। आप पढ़ रहे हो, पढ़ते पढ़ते बोल देंगे अरे क्या पढ़ रहा है, कल पढ़ लेना, चल आज तो घूम के आते हैं, चौपाटी घूम के आते हैं, ये खा के आते हैं, वहां चल लेते हैं, बर्थडे पार्टी में चल लेते हैं। तो ऐसे युवकों की जो संख्या है आजकल ज्यादा है। यदि उन शोधों, शोधों यानी कि जो बिगड़े हुए लोग हैं उनके बारे में, यदि उन शोधों में से निकले जो अमीरों की बुराई और मूर्खता की नकल किया करते हैं, जो क्या करते हैं, अमीरों की बुराई करते हैं कि भाई लोगों के बारे में बुरा भला कहते रहते हैं और दिन रात बनाव सिंगार में रहते हैं, मतलब ठाट बाट से बन के चलना, आज मैं ये कपड़े पहन के चलूंगा, आज मैं ये पहनूंगा, मैंने ये नए जूते लिए, मैंने ये वॉच देख रखी है, मैं ये ऑर्डर करूंगा। तो इस तरह से जीवन जीने वाले हों, महफिलों में ओ हो हो वाह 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 इस तरह के चीज़ें किया करते हो, भाई कहीं बैठे हैं कुछ देख रहे हैं, वहाँ पे ऐसे नाच गानों में किसी चीज़ में मूवी देख रहे हैं, वहाँ पे इस तरह से हुटिंग कर रहे हो, गलियों में ठट्ठा मारते हो, मतलब गलियों में बैठ के बातें बातें कर रहे हैं, गप्पे मार रहे हैं, जोक वोक मार रहे हैं, सिगरेट का धुआं उड़ाते चल रहे हैं, सिगरेट विगरेट पीते हैं। ऐसे नवयुवकों से बढ़कर शून्य, निसार और शोचनीय जीवन और किसका है। तो अगर ऐसे व्यक्ति अगर आपके दोस्त बने हुए हैं, आपके जान पहचान के लोगों में अगर आपका ऐसा कोई व्यक्ति है, तो फिर क्या है, वो बिल्कुल शून्य है, मतलब जीरो है आपके लिए। निसार यानी कि उसका कोई मतलब नहीं है, वो शोचनीय जीवन यानी कि बिल्कुल उनको अपने जीवन के बारे में सोचना चाहिए, ऐसा होना चाहिए, और ये जीवन क्या है, बिल्कुल ही बेकार है। वे अच्छी बातों के सच्चे आनंद से कोसों दूर है। और ऐसे लोगों को लगता है कि जो हम कर रहे हैं वही तो आनंद है, घूमना फिरना, थिएटर देखना, ये चीजें करना, हंसी मजाक करना, लोगों की नकलें उतारना, ओ हो हो ये सब चीज़ें करना, ये सब चीज़ें उनको लगेगा कि ये तो इसमें बुराई क्या, हम किसी का मजाक थोड़ी उड़ा रहे हैं, हम तो सिर्फ इंजॉय कर रहे हैं। तो उनको सच्चा ज्ञान ही नहीं पता, सच्चे दोस्त ही नहीं पता, सच्चा जीवन ही नहीं पता। उनके लिए ना तो संसार में सुंदर और मनोहर उक्ति वाले कवि हुए हैं और न सुंदर संसार में सुंदर आचरण करने वाले महात्मा हुए। उनको फिर फर्क ही नहीं पड़ता किस कवि ने क्या कुछ उक्ति की है, क्या रचनाएं की है, क्या बताया है, कौन सा संसार में सुंदर आचरण होता है, सही बिहेव क्या होता है, अच्छी तरह से कैसे रहते हैं, फिर उनको मतलब ही नहीं, क्योंकि उनको अपना किया हुआ गलत ही नहीं लगेगा तो दूसरों का सही कैसे लगेगा, है ना। उनके लिए ना तो बड़े बड़े वीर अद्भुत कर्म कर गए हैं और ना बड़े बड़े ग्रंथकार ऐसे विचार छोड़ गए। उनको फिर मतलब ही नहीं है कौन सा वीर है, कौन से महान है, कौन से लेखक हैं, किन्होंने क्या ग्रंथ लिखे हैं, उनको इनसे कोई लेना देना नहीं है। जिनसे पुरुष, जिनसे मनुष्य जाति के हृदय में सात्विकता की उमंगें उठती हैं, उनके लिए फूल, जिनसे मनुष्य जाति के हृदय में सात्विकता की उमंगें उठती है कि भाई अगर ऐसे ग्रंथ हैं जिनसे लोगों के अंदर जो है सात्विकता यानी किस तरह से सादा जीवन जी के चलना चाहिए, ऐसे वो उनको समझ ही नहीं आएगा कि मनुष्य ऐसा कौन सा है। तो ये इन सब चीज़ों से दूर ही रहते हैं ऐसे व्यक्ति। उनके लिए फूल पत्तियों में कोई सौंदर्य नहीं है भाई, उनको जो इन सब चीज़ों में इंजॉय करते हैं, आप देखना जो लोग इस तरह से घूमने फिरने में ये सारी चीज़ों में रहते हैं, उनको मतलब नहीं होता है नेचर वेचर क्या, उनको इतना फूल पत्तियों से सौंदर्य क्या है, हमको क्या करना चाहिए इनके साथ, इनकी देखभाल करें, उनको इससे मतलब ही नहीं होता है। झरनों के कल कल में मधुर संगीत, उनको ये सुनाई नहीं देगा कि क्या झरने बह रहे हैं, तो उनके लिए तो संगीत कौन सा होगा जिसमें डांस गाना होगा, ठीक है। अनंत अनंत सागर तरंगों पर गंभीर रहस्यों का आभास नहीं होगा कि भाई जो सागर है उसके अंदर कितनी सारी तरंगे हैं, किरणें, मतलब वो लहरें, वो सब चीज़ें, कुछ भी नहीं उनको मतलब होगा। उनके भाग्य में सच्चे प्रयत्न और पुरुषार्थ का आनंद नहीं होगा। भाई रियल मेहनत क्या होती है, किस तरह से हमको हार्डवर्क करके कौन सी चीज़ कैसे पानी है, उनको इस चीज़ का कोई ज्ञान नहीं होगा। उनके भाग्य में सच्ची प्रीति का सुख और कोमल हृदय की शांति नहीं होगी। वो ऐसे लोग एंजॉय तो बहुत करेंगे, उनके आसपास फ्रेंड्स बहुत होंगे, लेकिन अंदर क्या होगा, एक शांति नहीं होगी, क्योंकि उनके पास वो शांति वाले मित्र नहीं होंगे। क्योंकि हर टाइम तो आप हुड़दंग मचा रहे हो तो आपके मन में शांति कहाँ से आएगी, ठीक है। जिनकी आत्मा अपने इंद्रिय विषयों में ही लिप्त रहेगी, मतलब हम अपने आप में ही खोए हुए हैं, ये करना है, आज इधर जाना है, आज इधर घूम के आएंगे, आज इधर ये खा के आएंगे, ये करके आएंगे, मतलब अपनी इंद्रियों पर ही उनका फोकस है, बाकी की आसपास की दुनिया से उनको कोई लेना देना ही नहीं है। जिनका हृदय नीचाशयों और कुत्सित विचारों में कलुषित है, यानी नीचाशय यानी कि नीच बातें हैं, जो बेकार की बातें हैं, उनमें उनका ध्यान लगा हुआ है और बेकार से विचार उनके अंदर आते रहते हैं और ये सारी चीज़ें उनके अंदर कलंक की तरह लगी हुई हैं और नशोन्मुख प्राणी है, मतलब नशे में धुत रहते हैं, को दिन दिन अंधकार में प्रतीत होते देख कौन ऐसा होगा जो तरस न खाएगा, उसे ऐसे प्राणियों का साथ न करना चाहिए। तो ऐसे व्यक्ति जो सारा टाइम बस क्या रहते हैं, अपने में ही खोए रहते हैं, नशोन्मुखी करे हुए रहते हैं, नशे में रहते हैं, तो ऐसे लोगों का जीवन जो है वो अंधकार में चलता जाएगा और ऐसे लोगों के साथ कोई भी फ्रेंड नहीं बनना चाहेगा, क्योंकि वो अपना जीवन क्या कर रहे हैं, बिल्कुल व्यर्थ कर रहे हैं। और ऐसे प्राणियों का हमें साथ नहीं देना, यानी हमें दोस्ती नहीं करनी उनके साथ, क्योंकि अगर आप ऐसे व्यक्तियों के साथ दोस्ती करोगे तो आपका जीवन भी अंधकार में चला जाएगा। नेक्स्ट, मकदूनिया का बादशाह डेमेट्रियस कभी-कभी राज्य का सब काम छोड़ अपने ही मेल के 10-5 साथियों को लेकर विषय वासना में लिप्त रहा करता था। एक बार बीमारी का बहाना करके इसी प्रकार वह अपने दिन काट रहा था। इसी बीच उसका पिता उससे मिलने के लिए गया और उसने एक हंसमुख जवान को कोठड़ी से बाहर निकलते देखा। जब पिता कोठड़ी के भीतर पहुंचा तब डेमेट्रियस ने कहा, ज्वर ने मुझे अभी छोड़ा है। पिता ने कहा, हाँ ठीक है, वे दरवाजे पर मुझे मिला था। कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है। ये केवल नीति और सद्वृत्ति, ये सद्वृत्ति है, ठीक है, इसको इस तरह से लिखा हुआ है, ये सद्वृत्ति का ही नाश नहीं करता बल्कि बुद्धि का भी क्षय करता है। अब यहाँ पर एक कहानी आपको बताई है मकदूनिया के बादशाह डेमेट्रियस की। तो वो क्या करते थे, अपने राजपाट से कुछ टाइम के लिए चल जाते थे अपने साथियों के साथ और जाके नशे वशे करते थे। तो एक दिन उसके पापा वहीं कोठड़ी में आ गए और देखा तो वहां से उनका एक फ्रेंड जो है वो नशे में चूर वहां से जा रहा था। तो उसने कहा कि अरे पापा मुझे अभी भी ज्वर नहीं, मतलब ज्वर यानी कि बुखार अभी भी मेरे यहाँ से बुखार अभी भी निकला है मेरा, मतलब बुखार अभी भी जस्ट उतरा है। तो उसके पापा ने कहा हाँ हाँ देखा तेरा बुखार अभी दरवाजे पे मिला था मुझे, यानी कि तू किस चीज़ का बहाना करता है वो दिख रहा था। तो वो अपना राजपाट छोड़ के ये सब चीज़ें करता था। तो उसकी संगति कैसे थी, बुरी थी, उसके फ्रेंड्स थे वो बुरे थे। तो उसके पापा ने क्या कहा कि कुसंग का ज्वर सबसे भयानक होता है, यानी गलत संगति अगर आपकी है तो उससे ज़्यादा भयानक कुछ नहीं है, क्योंकि अगर आप गलत संगति में रहोगे आपको गलत चीज़ें देखने को मिलेंगी, सीखने को मिलेंगी। तो उसने उनको ज्वर कहा है कि वो एक भयानक ज्वर के जैसे है, जो क्या करता है आपकी नीति यानी आप क्या सही चीज़ है, किस तरह से करनी है उसको, आपकी सद्वृत्ति यानी आपके अच्छे आचरण क्या है, उन सभी का क्या करता है, नाश कर देता है। और इसी के साथ साथ आपकी बुद्धि का भी नाश कर देता है, क्योंकि आप सही गलत सोचने के क्या होते हैं, कंडीशन में ही नहीं होते हो, ठीक है। नेक्स्ट, किसी युवा पुरुष की संगति यदि बुरी होगी तो वह उसके पैरों में बंधी चक्की के समान होगी। अगर आप बुरे हो तो देखो आप बुरे से बुरे, बुरे से बुरे काम में घुसते ही चले जाओगे। और अगर आपको जहां पर लग जाता है कि ये बुरा है, नहीं करना है, तो उसके लिए थोड़ा साहस रखना पड़ेगा और वापस बैक होके आना पड़ेगा। दिक्कत आएगी लेकिन धीरे धीरे हो जाओगे। लेकिन अगर संगति बुरी है और उसमें घुसते चले जाओगे तो वो एक चक्की की तरह तुमको गोल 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 लपेटती जाएगी अपने ऊपर।
जो उसे दिन दिन अवनति के गड्ढे में गिराती जाएगी। मतलब आप धीरे धीरे क्या करते जाओगे, नीचे की तरफ गिरते ही चले जाओगे। और यदि अच्छी होगी तो सहारा देने वाली बाहु के समान होगी, जो उसे निरंतर उन्नति की ओर उठाती जाएगी। और अगर अच्छी होगी संगति तो आप दिन ब दिन दिन ब दिन उन्नति करते जाओगे और आगे बढ़ते जाओगे। इंग्लैंड के एक विद्वान को युवा अवस्था में राज दरबार में जगह नहीं मिली। इंग्लैंड के एक युवा के बारे में बता रहे हैं, एक विद्वान थे, उनको राज दरबार में जगह नहीं मिली, मतलब जब जो राजा थे उसके दरबार में उनको कोई जगह नहीं मिली। इस पर जिंदगी भर वह अपने भाग्य को सराहता रहा, मतलब वो अपने भाग्य को बहुत शाबाश देता रहा कि अरे मेरा भाग्य बहुत अच्छा है, मेरा भाग्य बहुत अच्छा है, इस तरह से कहने लगा। अब जबकि उसको राज दरबार में जगह नहीं मिली, फिर भी वो अपने भाग्य को बहुत बोल बोलता था कि हाँ मेरा भाग्य बहुत अच्छा है। बहुत से लोग इसे अपना बड़ा दुर्भाग्य समझते थे, वह, पर वह अच्छी तरह जानता था कि वह वहाँ वह बुरे लोगों के संगति में पड़ता जो उसकी आध्यात्मिक उन्नति में बाधक होते। बहुत से लोग जो थे वो बोलते थे अरे हमारे को दरबार में, राज दरबार में जगह नहीं मिली, हमको वहाँ पे कुछ स्थान नहीं मिला, लेकिन वो अपने भाग्य को बोलता था कि हाँ अच्छा हुआ। क्यों? क्योंकि उस दरबार में जो था वो कुसंगति बहुत ज़्यादा थी और अगर वो वहाँ रहता तो उसका जो आध्यात्मिक ज्ञान है वो नष्ट हो जाता। तो इसलिए वो अपने भाग्य को बोलता था कि अच्छा हुआ मुझे नहीं मिला, तो मैं आज जो हूँ बहुत अच्छी जगह पे हूँ। अब नेक्स्ट, बहुत से लोग ऐसे होते हैं जिनके जिनके घड़ी भर के साथ से भी बुद्धि भ्रष्ट हो जाती है, क्योंकि उतने ही बीच में ऐसी ऐसी बातें कही जाती हैं जो कानों में न पड़नी चाहिए। चित्त पर ऐसे प्रभाव पड़ते हैं जिनसे उनकी, उसकी पवित्रता का नाश होता है। बुराई अटल भाव का धारण करके बैठती है, बुरी बातें हमारे धारण, हमारी धारणा में बहुत दिनों तक टिकी रहती है। भाई क्या होता है, कई बार हमको कोई ऐसा व्यक्ति मिल जाता है जिसकी एक बात से हम डिस्टर्ब हो जाते हैं, वो हमको मिल भी जाता है। कुछ लोग हमारे घर के आसपास होते हैं, कुछ हमारे फैमिली मेंबर्स भी हो सकते हैं, जिनकी एक बात अगर वो पूरे दिन में एक बात बोलते हैं और वो एक बात ही हमको बेकार लगती है और उससे हम क्या हो जाते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो ऐसे व्यक्ति की भी क्या होता है, हमको ऐसे व्यक्ति से थोड़ी दूरी बना के रखनी चाहिए, क्योंकि वो जो एक बात बोलता है उससे हमारी क्या हो जाती है, पूरी पवित्रता नष्ट हो जाती है। हम जो प्योर होते हैं, जो पूरे दिन में, जो कुछ दिन में हम अपने आप को संवार रहे थे, उस नेगेटिव पर्सन की वजह से हमारी वो लाइफ में वो चीज़ जो है वो गलत आ जाती है और उसकी वजह से क्या होता है, हम आगे की चीज़ को सही नहीं कर पाते हैं, डिस्टर्ब हो जाते हैं। तो बुराई जो होती है वो बहुत जल्दी आ जाती है। बुराई अटल भाव धारण करके बैठती है। बुरी बातें हमारी धारणा में बहुत दिनों तक टिकी रहती है। अगर कोई गलत करता है तो वो हमारे अंदर बहुत दिनों तक रहेगा, और वही व्यक्ति अगर एक अच्छा करेगा ना, वो आपको दिखेगा भी नहीं, लेकिन उसने इतना अच्छा अच्छा किया और एकदम से कुछ गलत कर दिया तो वो दिख जाता है। क्यों? क्योंकि बुराई जो है वो जल्दी पकड़ में आ जाती है। कहते हैं ना, हम कितना भी अच्छा कर लें लेकिन एक बुरा काम करते हैं तो वो गिनाया जाता है, वो इतने अच्छे काम नहीं गिनाया जाता, तो बुराई जल्दी से दिख जाती है।
इस बात को प्राय सभी लोग जानते हैं कि भद्दे और फूहड़ गीत जितने जल्दी ध्यान पर चढ़ते हैं उतनी जल्दी कोई गंभीर या अच्छी बात नहीं चलती। सही बात है, गाना बोलो गाने के लिए, गाना फटाफट गा लेंगे। अब भी कल ही गाना आया है और हम उसको देख भी लेते हैं, उसको समझ भी लेते हैं, उसको गा भी लेते हैं। और इस जगह पे कोई दोहा, चौपाई, कुछ ऐसा कुछ आ जाए, हम उसको याद ही नहीं रख पाते, उसको समझते ही नहीं है, क्योंकि हमको वो जो बुरी चीज़ें हैं, जो वैसी चीज़ें हैं, वो हमको ईजिली अट्रैक्ट हो जाती है और हम उस चीज़ को कर लेते हैं, गा लेते हैं। लेकिन हम इस तरह के गान, जो इस तरह की जो अच्छी चीज़ें हैं उनको नहीं ले पाते हैं। एक बार एक मित्र ने मुझसे कहा कि उसने लड़कपन में कहीं से एक बुरी कहावत सुन पाई थी, जिसका ध्यान वह लाख चेष्टा करता कि न आए पर बार बार आता है। ठीक है, एक बार बता रहे हैं कि मित्र ने जो था कुछ बात सुन ली थी और वो बात जो है वो चाहता था कि बार बार नहीं आए, लेकिन वो जहन में आती थी। ऐसा होता है ना, जब हम कोई थॉट जो सोचते हैं कि अरे ये मेरे दिमाग में नहीं आना चाहिए, बट बार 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 हमें वही आता है, तो यही चीज उनके साथ हो रही थी। जिन भावनाओं को हम दूर रखना चाहते हैं, जिन बातों को हम याद नहीं करना चाहते हैं, वे बार बार हृदय में उठती हैं और भेदती रहती हैं, मतलब बार बार हमको टॉर्चर करती रहती है और जिस चीज़ को हम भूलना चाहते हैं वही चीज़ हमको बार बार याद आती है। अतः तुम पूरी चौकसी रखो, ऐसे लोगों को कभी साथी ना बनाओ जो अश्लील, अपवित्र और फूहड़ बातों से तुम्हें हंसाना चाहे। तो इसीलिए करना क्या है, चौकसी रखो यानी ध्यान रखो, ऐसा देखो कि भाई मेरी जो बातें हैं, मेरा जो विचार है, वैसा ही कुछ ऐसा व्यक्ति होना चाहिए। मेरे पास ऐसा मित्र नहीं होना चाहिए जो क्या हो, अश्लील यानी गंदी बातें करता हो, अपवित्र हो मतलब अच्छे काम नहीं करता हो, फूहड़ बातें यहाँ वहाँ की फालतू बातें करता हो और फालतू की बातें करके हमको हंसाता हो। तो जैसे मान लो किसी के ऊपर किसी की ड्रेस पे कमेंट करके आपको हंसा रहा है, आपको हंसी आएगी, लेकिन हंसी के साथ साथ आपके अंदर वो गलत विचार भी आ रहे हैं कहीं ना कहीं। तो उस टाइम पे तो आप हंस रहे हो, अरे मेरा ये दोस्त बहुत हंसाता बहुत है, लेकिन उस हंसाने के साथ साथ आपके अंदर वो गलत बात भी आ रही है जो नहीं आनी चाहिए। सावधान रहो, ऐसा ना हो कि पहले पहल तुम इसे एक बहुत सामान्य बात समझो। भाई पहली पहली बार एक बार हंसा दिया, आप बोलो अरे यार कि उसने हंसाया, उस पर यार मजा आ गया हंस के, तो पहले पहले तो आपको लगेगा कि हंसे, लेकिन अगर आप अंदर से प्योर हो तो जब आप एकांत में रहोगे, अकेले रहोगे, आप बोलोगे उस बात पे हंसना नहीं चाहिए था यार, उसके ऊपर हंसना नहीं चाहिए था, गलत किया। तो ये चीज़ आपके अंदर आएगी। तो पहले पहले आपको अच्छा लगेगा, है ना, हंसी आएगी, मजा आएगा और आपको लगेगा सामान्य है। सोचो कि एक बार ऐसा हुआ, फिर ऐसा ना होगा, अथवा तुम्हारे चरित्र बल पर ऐसा प्रभाव पड़ेगा कि ऐसी बातें बकने वाले आगे चलकर आप सुधर जाएंगे, ऐसा नहीं होगा। अब आपको ऐसा लगेगा कि अरे यार ये ऐसे बोल रहा है आज, ठीक है ये आज पहली बार हुआ है, नेक्स्ट टाइम मैं ऐसे बैठूंगा नहीं, ऐसे ऐसे बात बात नहीं करूंगा, नॉर्मल बातें देखूंगा, सुनूंगा, हंसूंगा नहीं, ऐसे कुछ नहीं करूंगा। लेकिन आप उनके साथ रहोगे, वो जोक बोलेगा तो आप हंसोगे भी, कोई गलत बात बोलेगा तो आप उस पर भी हंस रहे हो, किसी के ऊपर हंस रहा है, किसी के ऊपर कमेंट कर रहा है, आप उस पर हंसते जा रहे हो। आपको लगा ये सामान्य है, धीरे धीरे ठीक हो जाएगा, लेकिन ये धीरे धीरे ठीक नहीं होगा। ये कहीं ना कहीं आपके जहन में क्या आ रही है, उस टाइप की बातें आपके अंदर आ रही हैं, आपके अंदर वो विचार आ रहे हैं, बस अभी आप उस पर हंस हंस के रिएक्ट कर रहे हो, आगे जाके वो आपके विचार बन जाएंगे ऐसे। तो इस तरह से अगर आप ऐसा सोच रहे हो कि आगे जाके सब कुछ ठीक हो जाएगा, सुधर जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। जब एक बार मनुष्य अपना पैर कीचड़ में डाल देता है तब फिर वह यह नहीं देखता कि वह कहाँ और कैसी जगह पैर रखता है। होता है ना कि अगर हमारा पैर, पैर जो है कीचड़ में डल गया तो फिर हमको नहीं लगता कि हमको यहाँ से निकलना है या इस रास्ते से निकलना है। हम क्या करते हैं, अब तो निकलो यार, जब कीचड़ में भर ही गया है तो चलो निकलो यहाँ से। या कहीं कादा होता है तो बोलते हैं अरे यहाँ से निकलो, अब पैर फंस गया तो बोलते हैं जब फंस ही गया है तो चलो। घर में भी अगर कोई चीज़ गंदी हो जाती है, कुछ गिर जाता है, बोलते हैं अरे गिर ही गया है तो चलो अब यहाँ से चलते हैं। तो ये चीज़ हम उसको अपने साथ ही ले लेते हैं, जबकि हमको उसी टाइम उस चीज़ को स्टॉप करना चाहिए कि नहीं अब नहीं करना है यहाँ पे, ये चीज़ यहीं रोकनी है। धीरे धीरे उन बुरी बातों में अभ्यस्त होते होते तुम्हारी घृणा कम हो जाएगी। फिर क्या होगा, जब वो बुरी बातें हैं, पहले आपको लग रहा था कि नहीं ऐसा नहीं होना चाहिए, नहीं होना चाहिए, धीरे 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 आप उसके आदी बन जाओगे, आपको लगेगा नहीं ये सही है, और अब आपको वो गलत बातें सही लगेंगी कि क्या है, हंसी तो रहे, कोई बात नहीं, नॉर्मल चीज़ है, तो फिर नॉर्मल लगने लग जाएगी। पीछे तुम्हें उनसे चिढ़ नहीं होगी, अब तुमको चिढ़ नहीं होगी, तुमको नहीं लगेगा कि अरे चिढ़ना चाहिए, ऐसा कुछ नहीं लगेगा, क्योंकि तुम ये सोचने लगोगे कि चिढ़ने की बात ही क्या है, अरे उसके ऊपर हंसी तो रहे, हंसी तो कर रहे हैं, खून ही तो बढ़ रहा है, हंसने में हंस तू भी हंस ले। अब वो चीज़ हमको लगे कि इसमें चिढ़ क्यों रहा है, सामने वाले के ऊपर अगर आप मजाक उड़ा रहे हो तो आपको लगेगा चिढ़ क्यों रहा है, हंसी तो रहे, तू भी हंस ले, तो वो चीज़ अब हमको बुरी नहीं लगेगी, हमको लगेगा कि ठीक है यार कोई बात नहीं। तुम्हारा विवेक कुंठित हो जाएगा, तुम्हारा विवेक यानी सोचने समझने की शक्ति खराब हो जाएगी और तुम्हें भले बुरे की पहचान नहीं रहेगी। अब तुम्हें सही गलत नहीं समझ में आएगा, तुमको लगेगा जिस चीज़ से मुझे आनंद मिल रहा है वही सही है। अंत में होते होते तुम भी बुराई के भक्त बन जाओगे, बुराई तुम्हारे भक्त, तुम बुराई के भक्त बन जाओगे। हृदय को उज्जवल और निष्कलंक रखने का सबसे अच्छा उपाय यही है कि बुरी संगत की छूत से बचो, यह पुरानी कहावत है। हमको क्या करना चाहिए, बुरी संगत जो है उससे छूट पीछे रहना चाहिए, उसकी संगत हमको नहीं रखनी चाहिए। अब यहाँ पे कहावत दे रखी, काजल की कोठरी में कैसो हूँ सियानो जाए, एक लीक काजल की लागे है पे लागी है। यानी अगर आप किसी बुरी संगति में हो तो चाहे आप कितने भी अच्छे हो, आपका भी नाम आएगा ही आएगा। तो जैसे एक काजल की कोठरी की बात कर रहे हैं कि अगर आप वहां चले जाते हो तो अगर आपको लकीर भी लग जाएगी तो आप क्या बोलोगे, काजल की कोठरी से हो क्या है। यानी बुरी संगति, अगर आप बुरी संगति के साथ हो तो चाहे आप कुछ भी नहीं करो, लेकिन अगर किसी ने बुरा काम कर लिया तो नाम आपका भी आएगा कि हाँ भाई ये भी था। हम दोस्तों के साथ ही होता है ना, बुरी संगति, मम्मी पापा बोलते रहते हैं हमको कि संगति अपनी सही रखो, तो वो इसीलिए कहते हैं क्योंकि अगर संगति खराब होगी तो कहीं ना कहीं आपकी इमेज भी वैसी बन जाएगी समाज के सामने कि ये उस गैंग गैंग में रहता है, उस तरह से रहता है, उन दोस्तों के साथ रहता है, तो ये भी ऐसा है, जबकि आप भले नहीं होंगे। और काफ़ी लोग, ज़रूरी भी नहीं है कि बुरी संगति में लोग बुरे बनकर ही निकलते हैं, कुछ अच्छे भी रह जाते हैं, लेकिन कहीं ना कहीं वो नाम, वो इमेज बन जाती है जो हमें हमारे हमें अपने लिए नहीं बनानी है। तो इसलिए आपको ध्यान रखना है कि जब सोच समझ के अपने दोस्तों को लो, आपका मित्र कैसा होना चाहिए, वो मित्र आपको यहाँ दिख गया होगा कि मित्र किस किस तरह के होने चाहिए। तो अगर आपके मित्र अभी ऐसे नहीं हैं तो वैसे मित्र बनाओ, और जो मित्र पहले से बने हुए हैं उनके साथ वो सारी चीज़ें देखो कि ये चीज़ मेरे फ्रेंड के अंदर ये है या नहीं है, नहीं है तो उस चीज़ पे बात करो, उन चीज़ों को ठीक करो। दोस्ती सबसे अमूल्य है, तो दोस्त ऐसा बनाओ कि जीवन भर याद रहे, ठीक है। तो आज हमारा चैप्टर यहीं कंप्लीट होता है। अब नेक्स्ट लेक्चर में हम इसके क्वेश्चन आंसर्स करेंगे और किस किस तरह से आपके क्वेश्चंस आते हैं उस पर डिस्कस करेंगे। Thank you so much, bye bye and take care.